हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी लोगों का लर्न एंड फन पर। इस क्लास में हम लोग बेटा Thermal Properties of Matter जो चैप्टर है उसे एक ही क्लास में खत्म करेंगे। बेसिकली ये वन शॉट है Thermal Properties of Matter का, पूरा चैप्टर, पूरे concept with most important numericals हम डिस्कस करने वाले हैं इस लेक्चर में। ये जिन्होंने चैप्टर नहीं पढ़ा है उनके लिए तो इंपॉर्टेंट है ही, क्योंकि हम बेटा बिल्कुल बेसिक से कॉन्सेप्ट्स को डिस्कस करेंगे, पूरे चैप्टर को डिस्कस करेंगे। लेकिन जिन्होंने चैप्टर पढ़ लिया है उनके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, क्योंकि रिवीजन पर्पस से आपका चैप्टर बहुत जल्दी खत्म हो जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं बेटा चैप्टर को। अभी तक हमने मैकेनिकल प्रॉपर्टीज और मैकेनिकल प्रॉपर्टीज पढ़ी थी सॉलिड्स की और फ्लूइड्स की, राइट। अब हम लोग थर्मल प्रॉपर्टी पढ़ने वाले हैं। थर्मल प्रॉपर्टी में बेटा कि अंडर थर्मल स्ट्रेसेस या फिर किसी थर्मल सर्कमस्टांसेस में जब हम हीट देते हैं किसी भी सब्सटेंस को तो कैसे वो बिहेव करता है, राइट। स्टार्ट करते हैं हीट, जो मैंने वर्ड बोला उसी के साथ में। देखो यार, हीट का मतलब क्या होता है? हीट का मतलब होता है एनर्जी इन ट्रांजिट। मतलब अगर आप किसी गर्म बॉडी को किसी रिलेटिवली ठंडी बॉडी के पास रखते हैं तो हॉट बॉडी से कोल्ड बॉडी की तरफ एक एनर्जी का ट्रांसफर होता है, जिससे थोड़ी देर बाद दोनों का टेम्परेचर जो है वो सेम हो जाता है। मतलब हाई टेम्परेचर वाली बॉडी का टेम्परेचर घटने लग जाता है क्योंकि उससे एनर्जी निकल के दूसरी बॉडी में जा रही है, और दूसरी बॉडी जो ठंडी बॉडी है उसका टेम्परेचर रिलेटिवली बढ़ने लग जाता है। एक समय आता है जब दोनों में इक्विलिब्रियम सेट हो जाता है, राइट। बेटा ये जो एनर्जी एक हाई टेम्परेचर वाली बॉडी से लो टेम्परेचर वाली बॉडी की तरफ जा रही है, इसी एनर्जी को हम लोग हीट कहते हैं। क्या कहते हैं? हीट कहते हैं। डेफिनेशन आप सभी लोगों को नजर आ रही है। Energy that is being transferred between two bodies or between adjacent part of a body as a result of temperature difference is called heat. तो हीट जो है बेटा वो एक फॉर्म ऑफ एनर्जी हुई, क्योंकि एक हाई टेम्परेचर वाली बॉडी से लो टेम्परेचर वाली बॉडी की तरफ हीट जा रही है, एनर्जी जा रही है, उस एनर्जी को ही हम हीट कह रहे हैं, राइट। अब <coughs> सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है उसको समझना ध्यान से। अगर मान लो कोई बॉडी है वो बहुत ज्यादा हॉट है, तो हम ये नहीं कह सकते कि उस बॉडी में ज्यादा हीट है, ये नहीं कह सकते। हम सिर्फ और सिर्फ ये कहेंगे कि उस बॉडी का टेम्परेचर ज्यादा है। हीट वर्ड तभी एग्जिस्ट करेगा जब दो बॉडीज होंगी या दो पार्ट होंगे बॉडी के जिनके बीच में कोई टेम्परेचर का डिफरेंस होगा। अगर टेम्परेचर का डिफरेंस नहीं है तो जो हीट का ट्रांसफर है वो नहीं होगा, वो एनर्जी का जो ट्रांसफर हो रहा है, एनर्जी जो फ्लो कर रही है वो नहीं होगा। सिर्फ और सिर्फ हीट का ट्रांसफर कब होगा? जब दो बॉडीज या कोई पार्ट ऑफ बॉडीज होंगे जिनके बीच में टेम्परेचर का डिफरेंस होगा। टेम्परेचर डिफरेंस नहीं होगा तो हीट नहीं फ्लो करेगी, बिल्कुल सिंपल सी बात है, है ना। तो किसी भी बॉडी में जो होता है ना वो टेम्परेचर होता है, हीट नहीं होती है। हीट तो एक बॉडी से दूसरी बॉडी रिलेटिवली जब टेम्परेचर का डिफरेंस हो तब फ्लो करती है। तो हीट का एक बॉडी के लिए कोई अस्तित्व नहीं है, कोई मीनिंग नहीं है।
हीट का मीनिंग तभी आएगा जब रिलेटिवली हायर या लोअर टेम्परेचर पे कोई बॉडी रखी हो और दूसरी बॉडी जो है वो भी रिलेटिवली हायर या लोअर टेम्परेचर पे हो। एक बॉडी का मान लो टेम्परेचर टी है, दूसरी बॉडी का टेम्परेचर या तो उससे ज्यादा होना चाहिए या कम होना चाहिए, तभी हीट की हम बात करेंगे। तो बेटा it is only energy in transit, ये जब एनर्जी ट्रांजिट में होगी तभी हम इसकी बात करेंगे, ठीक है। अब बात करते हैं टेम्परेचर की। टेम्परेचर क्या है बेटा? किसी भी बॉडी की हॉटनेस या कूलनेस की डिग्री है एक तरह से। मतलब, मतलब ये कि अगर मैं कह रहा हूं कि कोई बॉडी ज्यादा गर्म है तो मैं समझ जाऊंगा कि मैं उसके टेम्परेचर की बात कर रहा हूं, उसका टेम्परेचर ज्यादा है। मैं बोल रहा हूं कोई बॉडी ठंडी है तो मैं समझ जाऊंगा कि भाई मैं उसके टेम्परेचर की बात कर रहा हूं, टेम्परेचर कम है। तो टेम्परेचर जो है वो बॉडी के हॉटनेस या कूलनेस का हमें क्या देता है, आइडिया देता है कि कोई बॉडी कितनी हॉट या कितनी कोल्ड है। समझ में आ गई यहां तक की बात, क्लियर है? अब दो बॉडीज को जब जो जिनका टेम्परेचर अलग अलग है, जब हम थोड़ी देर तक उनको पास रखते हैं तो ड्यू टू हीट फ्लो उनका टेम्परेचर सेम हो जाता है थोड़ी देर के बाद में, जिसे हम इक्विलिब्रियम भी कहते हैं, ठीक है। तो यहां पर डेफिनेशन भी लिखी हुई है, temperature may be defined as the degree of hotness और coldness in a body. Heat energy flows from a body at high temperature to that at a body at lower temperature until their temperature become equal. At this state the bodies are said to be in thermal equilibrium, ठीक है। जब बॉडीज का टेम्परेचर इक्वल हो जाएगा, एक से दूसरे में जब एनर्जी जाती रहेगी जाती रहेगी, जब दोनों बॉडीज का टेम्परेचर इक्वल हो जाएगा तो उस मोमेंट पे हम ये कहेंगे कि दोनों की दोनों जो बॉडीज हैं वो बेटा अब थर्मल इक्विलिब्रियम में है, ठीक है। अब आगे की बात करते हैं। टेम्परेचर को बेटा बहुत सारे <clears throat> डिफरेंट डिफरेंट वे में आपने सुना होगा। पहला वे डिग्री सेंटीग्रेड है ना, ऐसे सुना होगा। दूसरा वे आपने केल्विन नाम सुना होगा, है ना। और तीसरा जो है बेटा वो नाम सुना होगा आपने फारेनहाइट। क्या नाम सुना होगा? फारेनहाइट, ठीक है। अब ये जो तीन अलग-अलग नाम हैं इनमें एक रिलेशन है, उस रिलेशन को ही हम यहाँ एस्टेब्लिश करने वाले हैं, ठीक है। उस रिलेशन को ही हम यहाँ एस्टेब्लिश करने वाले हैं कि एक डिग्री से या एक, अ, यूनिट से हम दूसरी यूनिट में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं टेम्परेचर को। सभी लोगों को पता है ये बात। तो डिफरेंट स्केल्स जो होते हैं वो मैंने ऑलरेडी बता दिया आप लोगों को, ध्यान से सुनना बेटा कि <clears throat> जो डिफरेंट डिफरेंट स्केल्स है ना उनमें टेम्परेचर मेजर करने का क्या तरीका है। मान लीजिए आपके पास में, सुनना ध्यान से जरा, मान लीजिए आपके पास में तीन स्केल्स हैं या एन नंबर ऑफ स्केल्स हैं। बेसिकली हम तो तीन की बात करते हैं, कोई भी स्केल हो उससे फर्क नहीं पड़ता, फॉर्मूला एक ही रहेगा। क्या फॉर्मूला रहेगा देखना जरा ध्यान से। ये मान लो तुम्हारा स्केल है, आ, डिग्री सेंटीग्रेड का, किसका है? डिग्री सेंटीग्रेड का, ये डिग्री सेंटीग्रेड का स्केल है, ठीक है। अच्छा, यहां पे मान लो तुम्हारे पास में स्केल है बेटा केल्विन का और यहां पे स्केल है फारेनहाइट का, ठीक है। अब अगर मैं किसी भी एक किसी भी एक पर्टिकुलर पॉइंट पर टेम्परेचर जो डिग्री सेंटीग्रेड में उसे कन्वर्ट करना चाहता हूं केल्विन या फ़ारेनहाइट में, तो कैसे कन्वर्ट करूंगा, ठीक है। मान लीजिए, क्या मानना है बेटा आपको कि एक टेम्परेचर है जो डिग्री सेंटीग्रेड में है बेटा x, ठीक है। इस x को मैं केल्विन या फ़ारेनहाइट में कैसे लिखूंगा ये जानना चाह रहे हैं। ये बेटा फ्रीजिंग पॉइंट है वाटर का जो कि होता है जीरो डिग्री सेंटीग्रेड। कितना होता है? जीरो डिग्री सेंटीग्रेड। तो ये फ्रीजिंग पॉइंट है वाटर का जिसे हम लिख रहे हैं जीरो डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। यहां पे होता है बॉइलिंग पॉइंट, वो होता है हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड। कितना होता है बेटा? Hundred degree centigrade. यहां हम फ्रीजिंग पॉइंट लिख रहे हैं, यहां हम बॉइलिंग पॉइंट लिख रहे हैं, ठीक है। केल्विन में बेटा यही देखो दो सौ तिहत्तर होता है और यहां पे ये तीन सौ तिहत्तर होगा, ठीक है। अरे भाई जीरो केल्विन, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड को दो सौ तिहत्तर केल्विन कहते हैं। क्लियर है यहां तक की बात सभी लोगों को? अच्छा, यहां पे बेटा ये वाला पॉइंट जो है ये बत्तीस होगा और ये दो सौ बारह होगा, ये आपको याद रखना है, ठीक है। मतलब कि फ़ारेनहाइट स्केल के एक सौ अस्सी टोटल पार्ट सौ पार्ट के बराबर होते हैं किसके? केल्विन स्केल के, और सौ पार्ट के ही बराबर होते हैं किसके? अपने सेंटीग्रेड स्केल के, ठीक है। क्लियर है? अब एक रिलेशन इनमें है कि आपको मान लो कोई भी टेम्परेचर है एक्स, कोई भी टेम्परेचर क्या है? एक्स है, उसको कन्वर्ट करना है किसी दूसरे यूनिट के टेम्परेचर में, केल्विन में, फ़ारेनहाइट में, किसी भी रामलाल श्यामलाल किसी भी स्केल में आप कन्वर्ट कर सकते हो। कैसे कन्वर्ट करेंगे भाई? जो टेम्परेचर आपको पता है एक स्केल में, माइनस कर दो उसमें से लोअर फ्रीजिंग पॉइंट, ठीक है, और डिवाइड कर दो अपर बॉइलिंग पॉइंट, ठीक है, माइनस लोअर फ्रीजिंग पॉइंट, ठीक है। क्लियर है? इनको आप अपर पॉइंट या बॉइलिंग पॉइंट या फ्रीजिंग पॉइंट भी बोल सकते हो। लोअर अपर अगर आपको याद नहीं रखना है तो आप एल और यू हटा सकते हो यहां से, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। कि जो <clears throat> एक स्केल में मुझे टेम्परेचर पता, मान लो डिग्री सेंटीग्रेड में कोई टेम्परेचर एक्स, ठीक है, तो एक्स में से मैंने फ्रीजिंग पॉइंट घटाया उसी स्केल का, डिवाइड कर दिया बॉइलिंग पॉइंट और फ्रीजिंग पॉइंट के डिफरेंस से, ये बराबर होगा बेटा किसी भी स्केल के लिए, ये बराबर होगा किसी भी स्केल के लिए, ठीक है ना। क्या होगा बेटा? ये बराबर होगा किसी भी स्केल के लिए। क्यों होगा अभी बता देता हूं। तो मान लो कि x डिग्री जो है सेंटीग्रेड में, वो केल्विन में जाके y डिग्री पे क्या हो रहा है बेटा? रिलेट कर रहा है, और वो उसका वैल्यू मान लो कि फ़ारेनहाइट में z है। मतलब डिग्री सेंटीग्रेड में जो x है मान लो उसकी वैल्यू फ़ारेनहाइट में, केल्विन में y है और फ़ारेनहाइट में z है, तो ये जो रेशियो है ये तो सेम ही है तीनों के लिए, तो ये रेशियो सेम रहेगा। Y माइनस फ्रीजिंग पॉइंट जो इस वाले स्केल में है दो सौ तिहत्तर अपॉन तीन सौ तिहत्तर माइनस दो सौ तिहत्तर, और ये बराबर होगा बेटा किसके? Z minus बत्तीस डिवाइडेड बाय दो सौ बारह माइनस बत्तीस। समझ में आया क्या कहने की कोशिश कर रहा हूं कि आपको एक फॉर्मूला मिलेगा कि किसी भी एक स्केल में अगर रीडिंग आ रही है x और आपको उसकी दूसरे स्केल में रीडिंग देखनी है तो आप क्या करोगे, x minus freezing point upon boiling point minus freezing point हमेशा कांस्टेंट रहेगा किसी भी स्केल के लिए। समझ में आ गई? ये फॉर्मूला है, इसको आप लोगों को याद रखना है। X minus freezing point upon boiling point minus freezing point, ये हमेशा क्या रहेगा बेटा, ये हमेशा कांस्टेंट रहेगा। किसके लिए कांस्टेंट रहेगा? किसी भी स्केल के लिए। ठीक है ना, क्लियर है? क्लियर है सभी लोगों को? अच्छा देखो केल्विन में जो है, मान लो कोई टेम्परेचर है के, तो K माइनस जो लोअर उसका क्या है बेटा, फ्रीजिंग पॉइंट है दो सौ तिहत्तर डिवाइडेड बाय तीन सौ तिहत्तर माइनस दो सौ तिहत्तर, डायरेक्ट सौ लिखा हुआ है। ये बराबर होगा C माइनस जीरो, क्योंकि यहां पे जीरो होता है। C, C क्या है बेटा, अगर कोई वैल्यू केल्विन स्केल में K आ रही है तो सेंटीग्रेड स्केल में मान लो C आ रही है, तो C minus zero upon hundred minus zero लिखा हुआ है। और ये अगर कोई वैल्यू K केल्विन स्केल में K है तो फ़ारेनहाइट स्केल में अगर उसकी वैल्यू F आ रही है तो F minus lower freezing point upon upper boiling point minus lower freezing point. ठीक है, क्लियर है सभी लोगों को यहां तक की बात? ये किसी भी स्केल के लिए कांस्टेंट रहेगा, हमेशा रहेगा। जैसे कि हमें बोला गया है कि temperature of a patient is 40 degree centigrade, तो टेम्परेचर को फ़ारेनहाइट स्केल में बताना है, तो हमें पता डिग्री सेंटीग्रेड का है ना, इसको मैं मान लेता हूं x, तो x की वैल्यू कितनी पता है बेटा मेरे को 40 पता है, तो मैं लिखूंगा x माइनस क्या था बेटा, lower boiling sorry lower freezing point या फ्रीजिंग पॉइंट लिख दिया हमने, किसका, सेंटीग्रेड स्केल का। कितना होता है बेटा फ्रीजिंग पॉइंट जो होता है सेंटीग्रेड स्केल का वो होता है जीरो डिग्री, और बॉइलिंग पॉइंट जो होता है वो होता है हंड्रेड डिग्री। ठीक है, पता है ना सभी लोगों को सेंटीग्रेड में, और ये आ जाएगा हंड्रेड माइनस जीरो। ठीक है, ये बराबर होगा, मान लो फ़ारेनहाइट में वो वैल्यू है एफ, लेट जो हम 40 डिग्री सेंटीग्रेड है ना, जो 40 डिग्री सेंटीग्रेड है उसको हम कन्वर्ट करना चाहते हैं फ़ारेनहाइट में, तो लेट ये जो x है इसकी वैल्यू फ़ारेनहाइट में है y, y मान लेते हैं, तो हमें y फाइंड फाइंड करना है, मतलब 40 डिग्री जो है फ़ारेनहाइट में कितना होगा ये फाइंड करना है, तो हमने मान लिया वो y है, तो y माइनस फ़ारेनहाइट का फ्रीजिंग पॉइंट कितना होता है बेटा, फ़ारेनहाइट का फ्रीजिंग पॉइंट होता है 32, और बॉइलिंग पॉइंट कितना होता है बेटा 212। खत्म बात, 32 डिवाइडेड बाय 212 माइनस 32, कांस्टेंट रहेगा, सबको पता है बात। तो आ गया x बाई हंड्रेड बराबर y minus thirty two divided by one eight zero, एक जीरो से एक जीरो गई, दो से पांच बार कैंसिल आउट हुआ, ये दो से नाइन टाइम्स कैंसिल आउट हुआ, तो नाइन टाइम्स एक्स बराबर आ रहा है, किसके बराबर आ रहा है बेटा, <coughs> फाइव टाइम्स वाई माइनस जीरो और <coughs> सिक्सटीन। ठीक है, फाइव टू जा टेन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, ठीक, तो फिफ्टीन प्लस वन सिक्सटीन हो गया। ठीक है, एक्स की वैल्यू मुझे पता है चालीस डिग्री यहां रख देता हूं, तो नाइन इंटू फोर्टी Is equals to five Y minus one sixty. इसको इधर ले आऊंगा तो ये हो जाएगा 360 प्लस 160 बराबर फाइव वाई, और ये आ जाएगा जीरो दो चार, चार सौ बीस आ गया, ठीक है, फाइव वाई। तो y की वैल्यू कितनी आ जाएगी बेटा, y की वैल्यू आ जाएगी अपने पास में एट टू, ठीक है ना, फोर आएगा, फोर आएगा ना यहाँ पे, फाइव एट टाइम्स फोर्टी, फिर फाइव फोर टाइम्स ट्वेंटी। तो अगर कोई टेम्परेचर 40 डिग्री सेंटीग्रेड है एक स्केल में, तो फ़ारेनहाइट में उसकी वैल्यू होगी 84 डिग्री फ़ारेनहाइट, ठीक है, 84 डिग्री फ़ारेनहाइट, क्लियर है। तो इस तरह से आप एक स्केल से दूसरे स्केल में, किसी भी स्केल में कन्वर्ट कर सकते हो, बस आपको ये फॉर्मूला याद होना चाहिए, सिंपल एज दैट। अब आगे चलते हैं तो बेटा हम <clears throat> ये स्केल्स पढ़ने के बाद में हमारा जो पार्ट आता हुआ था थर्मल एक्सपेंशन का। जब हम किसी भी मान लो सब्सटेंस को हीट करते हैं तो जो एवरेज सेपरेशन है, किसका एवरेज सेपरेशन, जो एवरेज सेपरेशन है एटम्स के बीच का या मॉलिक्यूल्स के बीच का, वो मॉलिक्यूल्स के बीच का एवरेज सेपरेशन बढ़ जाता है, जिसकी वजह से सब्सटेंस जो है वो फैल जाता है। जब हम हीट देते हैं सब्सटेंस को, एनर्जी दे रहे हैं, तो बेटा वाइब्रेशंस जो हैं, उन वाइब्रेशंस का क्या बढ़ रहा है, उन वाइब्रेशंस का बेटा एम्पलीट्यूड बढ़ रहा है। जैसे मान लो पहले यहां पे रखे हुए थे दो मॉलिक्यूल, है ना, यहाँ पे वाइब्रेट कर रहे थे ऐसे ऐसे, अब टेम्परेचर मैंने बढ़ाया तो वो ऐसे ऐसे वाइब्रेट कर रहे हैं। तो जब मॉलिक्यूल्स के बीच का एवरेज सेपरेशन बढ़ रहा है, इसका मतलब एज अ होल सब्सटेंस ही बढ़ रहा है। तो जब हम किसी पर्टिकुलर मैटर को, किसी पर्टिकुलर सब्सटेंस को हीट देते हैं तो वो एक्सपेंड करता है, और जब उसके उससे हीट लेते हैं, यानी कि अगर उसका टेम्परेचर कम करते हैं, अगर टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो एनर्जी बढ़ेगी किनकी, मॉलिक्यूल्स की, और एनर्जी अगर बढ़ रही है मॉलिक्यूल्स की तो इसका मतलब उनका सेपरेशन बढ़ रहा है, तो सब्सटेंस फैल जाता है, एक्सपैंड करेगा, ठीक है। लेकिन अगर हम उसका टेम्परेचर कम कर लेते हैं, अगर हम किसी बॉडी का टेम्परेचर कम कर ले, कम कैसे करेंगे, उससे एनर्जी लेके, जब एनर्जी देके बढ़ा रहे हैं टेम्परेचर तो एनर्जी लेके कम हो जाएगा बॉडी का टेम्परेचर, तो वो कॉन्ट्रैक्ट करेगा। ये बात आप सभी लोगों को पता होनी चाहिए। तो इसकी थ्योरी भी मैंने लिखी हुई है, when matter is heated without any change in its state usually expands. According to atomic theory of matter, asymmetry in potential energy curve is stable, uh, responsible for thermal expansion. As with rise in temperature, the amplitude of vibration increases, hence energy of atom increases, hence the average distance between the atom increases, so the material expand. तो वही बात बताइए इसने लिख के जो मैंने आपको हिंदी में समझा दी, ठीक है, कि भाई आप एनर्जी दे रहे हो यानी कि आप टेम्परेचर बढ़ा रहे हो, यानी कि आप मॉलिक्यूल्स की एनर्जी बढ़ा रहे हो, काइनेटिक एनर्जी, तो उनके एम्पलीट्यूड बढ़ जाते हैं, जिसकी वजह से मैटर सब क्या करता है बेटा, एक्सपैंड करता है। इसे हम थर्मल एक्सपेंशन बोलते हैं, ठीक है। अब थर्मल एक्सपेंशन जो है तीन प्रकार का होता है बेटा, मैं बता देता हूं आपको, ठीक है ना। मान लीजिए एक आपके पास में रॉड है, ठीक है, पतली रॉड है, बिल्कुल पतली रॉड, ठीक है, जिसके सिर्फ और सिर्फ मटेरियल जो है वो लीनियर रूप से इसके पास लीनियर फॉर्म में मटेरियल है, मतलब इसके अंदर जो मॉलिक्यूल्स हैं लीनियर फॉर्म में है, तो इसको हम बोलेंगे बेटा अगर इसको हम हीट देंगे तो इसकी लेंथ बढ़ेगी, लेंथ बढ़ेगी तो इसे हम कहेंगे लीनियर एक्सपेंशन। क्या कहेंगे? लीनियर एक्सपेंशन। अगर मैं आपको कहूं कि भाई मेरे पास में कोई ऐसी प्लेट है, ठीक है, और इस प्लेट को मैं टेम्परेचर दे रहा हूं और इस प्लेट का साइज बढ़ गया है, ठीक है, हर एक डायमेंशन बढ़ेगी, तो बेटा इसे मैं कहूंगा सुपरफिशियल एक्सपांशन या फिर मैं इसे कहूंगा एरियल एक्सपांशन। और मान लो मेरे पास कोई एक वॉल्यूम है, यानी कि एक क्यूब है, और इस क्यूब को अगर मैं क्या कर रहा हूं बेटा, एनर्जी दे रहा हूं, और इस क्यूब का जो साइज है वो इंक्रीज कर रहा है, है ना, हीट देने के बाद, तो इसका मतलब यह है क्यूब का साइज इंक्रीज कर गया, मान लो क्यूब कुछ ऐसा इतना चौड़ गया, ठीक है, तो बेटा इसे हम कहेंगे वॉल्यूम एक्सपेंशन। तो कितने तरीका हुआ एक्सपेंशन? एक हो गया लीनियर, एक हो गया एरियल, ठीक है, या इसको सुपरफिशियल भी बोलते हैं, और सुपरफिशियल, ठीक है, और एक हो गया बेटा अपना वॉल्यूम एक्सपेंशन, ठीक है। क्लियर है सभी लोगों को यहां तक की बात? क्लियर है ना सबको अच्छे से? चलो अब देखो यार लीनियर एक्सपेंशन क्या होता है तुम लोगों को समझा देता हूं मैं, और यहीं पे एरियल एक्सपेंशन भी समझा दूंगा, ठीक है। तो लीनियर एक्सपेंशन का मतलब क्या होता है ये समझ लो सबसे पहले। मान लो बेटा, मानना क्या है, बहुत सिंपल सी बात कि एक ना अपने पास में रॉड है कोई मेटल की, ठीक है, क्या है बेटा, कोई मेटल की रॉड है, तो let's say this is the rod, ठीक है। इसकी इनिशियल लेंथ है एल, कितनी है बेटा इसकी इनिशियल लेंथ है एल, कितनी लेंथ है इसकी initial L, at temperature T, at temperature T, मतलब ये टी कुछ भी हो सकता है, रूम टेम्परेचर भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। टी टेम्परेचर पे रॉड जो है उसकी लेंथ है एल। मैंने टेम्परेचर बढ़ाया इसका, कितना बढ़ा दिया, डेल्टा टी बढ़ा दिया, टेम्परेचर मैंने डेल्टा टी बढ़ाया, मतलब मैंने इसको हीट दी, तो ये एक्सपेंड हो गई है ना, होगी एक्सपेंड। अब कितनी एक्सपेंड हुई है ये हमें पता लगाना है। मान लो रॉड जो है वो कुछ इस तरह से एक्सपेंड हो गई, ठीक है, तो इसकी इनिशियल लेंथ जो थी रॉड की वो थी एल, अब ये मान लेते हैं डेल्टा एल एक्सपेंड हो गई, ठीक है, तो फाइनल लेंथ कितनी बन गई बेटा इसकी, एल प्लस डेल्टा एल बन गई, ठीक है ना। मतलब पहले मान लो पांच मीटर की थी, एक मीटर बढ़ गई तो कितनी हो गई, छह मीटर हो गई। एक्सपेंशन कितना आया, एक मीटर का, है ना, सिंपल सिंपल बातें हैं एकदम। और यहाँ टेम्परेचर कितना हो गया बेटा, टी प्लस डेल्टा टी, क्योंकि मैंने पहले से टेम्परेचर डेल्टा टी बढ़ा दिया है रॉड का, ठीक है, क्लियर है। अब बेटा ये जो <clears throat> एक्सपेंशन हुआ है ना, ये एक्सपेरिमेंटली नोटिस किया गया कि एक्सपेंशन जो हुआ है ये प्रोपोर्शनल होता है किसके, इनिशियल लेंथ के, और ये प्रोपोर्शनल होता है टेम्परेचर के ही किसके, डिफरेंस के। कि आप ज्यादा टेम्परेचर बढ़ाओगे तो ज्यादा एक्सपेंड होगी रॉड, और अगर आप कम टेम्परेचर बढ़ा रहे हो तो कम एक्सपेंड होगी। तो टेम्परेचर के डिफरेंस के, जितना टेम्परेचर आपने बढ़ाया है, चेंज किया है टेम्परेचर, उसके प्रोपोर्शनल होती है और इनिशियल लेंथ ऑफ रॉड के प्रोपोर्शनल होती है, ठीक है। प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट हटेगा तो यहां पे एक और कांस्टेंट आ जाएगा जिसे हम अल्फा कहते हैं, ठीक है। तो ये अपने पास में क्या आ गया बेटा, रॉड में एक्सपेंशन आ गया। अगर मेरे से पूछा जाए कि final length of the rod कितनी होगी तो एल प्लस डेल्टा एल होगी, ये फाइनल लेंथ है, इसको मैं बोल देता हूं एल फाइनल, ठीक है। तो एल फाइनल की जो वैल्यू होगी वो होगी एल प्लस डेल्टा एल। तो बेटा एल तो अपने पास में है ही, डेल्टा एल भी अपने पास में है, अल्फा एल डेल्टा टी, ठीक है। अगर आप यहां से एल कॉमन ले लेते हो तो alpha one plus alpha delta T ये आ जाएगा अपने पास में, जो रॉड है उसके अंदर एक्सपेंशन, आफ्टर एक्सपेंशन जो लेंथ आ जाएगी, ठीक है। एल कॉमन ले लेते हैं तो आ जाएगा one plus alpha delta T, यही आएगा भाई, यही आएगा भाई। अल्फा क्या है, coefficient of linear expansion. Alpha क्या है, कॉफिशिएंट ऑफ लीनियर एक्सपेंशन है, ठीक है। ये टेम्परेचर रेंज में कांस्टेंट होता है, बट इसकी वैल्यू चेंज होती रहती है। ये कांस्टेंट अभी एक स्पेसिफिक रेंज के लिए होता है, हम जो सिलेबस में पढ़ेंगे उनमें अल्फा कांस्टेंट ही रहेगा, वैसे कांस्टेंट नहीं होता है, it varies with temperature, but एक सर्टेन रेंज में कांस्टेंट होता है। तो हमने जो रेंज कंसीडर की है टेम्परेचर के डिफरेंस की, दैट रेंज में ये ये कांस्टेंट है, हम ऐसा कंसीडर करके चल रहे हैं, ठीक है ना। चलिए, तो लीनियर एक्सपेंशन समझ में आ गया सभी लोगों को। बहुत ही सिंपल और बहुत ही छोटी बात थी कि कोई भी रॉड है, अगर उसकी लेंथ बढ़ रही है तो वो कैसे बढ़ रही है, ऐसे बढ़ रही है। फाइनल लेंथ है, फाइनल लेंथ कितनी हो जाएगी, initial length one plus alpha delta T, delta T temperature का डिफरेंस है और अल्फा जो है वो कोफिशिएंट ऑफ लीनियर एक्सपेंशन है। What is alpha? Coefficient of linear expansion, ठीक है ना। अब एरियल एक्सपेंशन समझते हैं, ठीक है, क्या समझते हैं, एरियल एक्सपेंशन समझते हैं, ठीक है बेटा। एरियल एक्सपेंशन क्या है भाई, देखो बहुत ही सिंपल चीज है। हमें पता है कि एरिया में दो लेंथ मल्टीप्लाई होती है। अरे बिल्कुल सिंपल सी बात है यार, अरे बिल्कुल सिंपल सी बात है यार। मान लो आपके पास में इस तरह का कोई स्क्वायर प्लेट है, ठीक है, क्या है, कोई स्क्वायर प्लेट है, इसकी साइज जो है वो एल है, मान लेते हैं। इनिशियली इसकी लेंथ कितनी है, लेट से एल है, ठीक है ना, कितनी है, एल है, एट टेम्परेचर टी। अब आपने क्या किया, टेम्परेचर बढ़ाया एट टी, टेम्परेचर टी, ठीक है। आपने क्या किया, टेम्परेचर बढ़ाया, तो भाई ये रॉड जो, ये जो <clears throat> हर एक साइड एक्सपेंड होगी, क्योंकि बेटा ये मान लो ये जो आपको एरिया दिख रहा है ये चार तरह की रॉड से मिलकर बना हुआ, अगर टेम्परेचर बढ़ाओगे तो सारे डायमेंशन बढ़ती है। भाई आप जब भी किसी सब्सटेंस का टेम्परेचर बढ़ाओगे तो हर डायमेंशन उसकी बढ़ेगी, याद रखना। ये वाली रॉड लंबी होगी, ये वाली रॉड भी लंबी होगी, ये वाली रॉड भी लंबी होगी और ये वाली रॉड भी लंबी होगी, तो फाइनली कुछ ऐसी हो जाएगी, ऐसी हो जाएगी, ऐसी, ठीक है, मतलब स्क्वायर ऐसा दिखेगा आपको, कुछ कुछ, ठीक है ना, कुछ कुछ इस तरह का दिखेगा, ठीक है। अब ये जो साइड है बेटा, ये मान लो इनिशियल एल थी, अब इसे डेल्टा एल और बढ़ गई, और ये वाली साइड जो है इनिशियली एल थी, ये भी डेल्टा एल और बढ़ गई, ठीक है। लीनियर एक्सपांशन सेम मटेरियल से बना हुआ, इसलिए इसमें डेल्टा एल हो रहा है तो इस वाली साइड में भी डेल्टा एल ही होगा, ठीक है। अब हमने तो निकाला हुआ है लीनियर एक्सपांशन क्या होता है और डेल्टा एल कैसे निकालते हैं, ठीक है। अच्छा, एनीवेज मैं ये कहता हूं आप सभी लोगों से कि अभी इसका जो इनिशियल एरिया है ए, वो है मान लो बेटा L square, L into L, L square ही है, अरे L into L, L square होगा। अभी अगर मैं आपसे कहूं इसका एरिया कितना है, तो आप बोलोगे सर फाइनल एरिया जो है ना इसका वो है एल प्लस डेल्टा एल का स्क्वायर, है ना, साइड का स्क्वायर यही होता है। इसको खोल दो तो फाइनल एरिया जो आ जाएगा आपके पास वो आ जाएगा L square plus delta L square plus two L delta L, यही आ रहा है, यही आ रहा है ना, अच्छा यही आएगा बेटा। क्लियर है सभी लोगों को? ओके भाई साहब, कोई है जिसको लग रहा है कि नहीं आना चाहिए? यही आएगा, ठीक है ना। अब delta L is very small, delta L जो होता है, अरे ऐसा थोड़ी होता है कि आपने हीट दी तो इतनी बड़ी आ, कोई पर्टिकुलर रॉड है वो इतनी बड़ी हो गई, कोई मिलीमीटर्स का अंतर आता है। डेल्टा एल बीइंग स्मॉल, इसको हम कंसीडर कर रहे हैं जीरो के बराबर, ठीक है, क्योंकि ओरिजिनल एरिया के कंपैरिजन में ये बहुत कम है और डेल्टा एल का स्क्वायर कम हो जाए और भी कम हो जाएगा, जीरो पॉइंट समथिंग का स्क्वायर जीरो पॉइंट जीरो वन आता है, जीरो पॉइंट वन का स्क्वायर। तो बेटा जो भी जीरो से जीरो से छोटी क्वांटिटी, जो भी वन से छोटी क्वांटिटीज होती है उनका जब हम स्क्वायर करते हैं वन से छोटी क्वांटिटीज का, है ना, जीरो पॉइंट समथिंग जीरो पॉइंट, तो वो और छोटा हो जाता है, तो इसको हम इस एरिया के कंपैरिजन में छोटा मान रहे हैं, ठीक है। तो फाइनल एरिया जो है बेटा वो आ गया एल स्क्वायर, ठीक है, और प्लस में आ गया two L into delta L. अब हमें पता है डेल्टा एल जो है लीनियर एक्सपांशन जो होता है वो होता है alpha initial length into delta T के बराबर। ये तो अभी अभी सीखा है हमने, ये तो अभी अभी सीखा है कि बेटा जो चेंज इन लेंथ आता है वो आता है अल्फा एल डेल्टा टी, ठीक है। <clears throat> इनिशियल लेंथ जो है उसके प्रोपोर्शनल होता है और टेम्परेचर जो आपने बढ़ाया उसके प्रोपोर्शनल होता है, ठीक है। आपने यहाँ पर टेम्परेचर कितना बढ़ाया, डेल्टा टी बढ़ा दिया टेम्परेचर, ठीक है। तो फाइनल एरिया जो बनेगा बेटा वो बन जाएगा L square plus two L into delta L की जगह लिखोगे आप अल्फा एल डेल्टा टी, ठीक है। तो फाइनल एरिया आपके पास बन जाएगा बेटा L square plus two L square, या L square two alpha delta T लिखना चाहता हूं मैं इसे, मैं इसे लिखना चाहता हूं L square two alpha delta T, ठीक है। ये एल स्क्वायर क्या इनिशियल एरिया है बेटा, किसका इनिशियल एरिया, अपने प्लेट का। तो हमने लिखा A F is equals to A plus A into ये टू अल्फा है ना, इसको लिखूंगा मैं बीटा और साथ में लिखूंगा डेल्टा टी। अब जैसे ही मैं फाइनल एरिया निकालने की कोशिश करूंगा तो ए कॉमन आ जाएगा और ये बन जाएगा one plus beta delta T, ठीक है। वहां आ रहा था length is equals to final length is equals to initial length into one plus alpha delta T, यहां आ रहा है बीटा डेल्टा टी। बीटा क्या है? यहां पे बीटा है कोफिशिएंट ऑफ एरियल एक्सपेंशन, लिख देता हूं what is beta, coefficient of areal expansion, ठीक है। और मुझे ये भी पता है कि बीटा की वैल्यू जो है वो टू अल्फा के बराबर है, ठीक है। बीटा की जो वैल्यू है टू अल्फा के बराबर है, समझ में आ गया यहां तक, है ना। अब एक बेटा अपना वॉल्यूम एक्सपेंशन और रह गया है, ठीक है ना, उसे मैं यहीं पे बता देता हूं आप सभी लोगों के लिए। वॉल्यूम एक्सपेंशन, ठीक है। वॉल्यूम एक्सपेंशन क्या होता है भाई? मतलब किसी भी बॉडी का वॉल्यूम बढ़ गया, किसी भी बॉडी का वॉल्यूम बढ़ गया। Let's say we have a cube at temperature T, छोटा छोटा ही बनाते हैं। Let's say we have a cube at temperature T, हमारे पास एक टेम्परेचर टी पे क्यूब है जिसकी साइड है लेट्स से एल, कितनी है? एल है, ठीक है ना, ओके। और एट टेम्परेचर टी पे है ये, ठीक है। माना कि मैंने टेम्परेचर बढ़ाया इसका डेल्टा टी, तो डेल्टा टी टेम्परेचर बढ़ाने के बाद ये क्यूब की जो साइड्स है वो बढ़ गई, क्योंकि तीन डायमेंशन होंगी, तीनों बढ़ गई मान लो, और तीनों मैंने बताया ना हर एक हर एक डायमेंशन जो है इक्वल बढ़ेगी, ठीक है, सेम मटेरियल से बना हुआ है, ठीक है ना। तो ये साइड हो गई बेटा एल प्लस डेल्टा एल, ठीक है, ये साइड हो गई अपने पास में एल प्लस डेल्टा एल, और ये साइड हो गई अपने पास में एल प्लस डेल्टा एल, ठीक है। अभी अगर मैं इसका वॉल्यूम देखूं, छोटा जब ये था टेम्परेचर टी पे, तो इसका वॉल्यूम आप बोलोगे सर एल क्यूब है, ठीक है, ये इनिशियल वॉल्यूम है। अगर मैं आपसे कहूं इस क्यूब का फाइनल वॉल्यूम क्या है, तो आप कहोगे सर फाइनल वॉल्यूम वो तो सर हम फॉर्मूला से लिखेंगे, एक साइड दो साइड तीन साइड का स्क्वायर, तीन साइड का मल्टीप्लीकेशन करेंगे, यानी कि एल प्लस डेल्टा एल का क्यूब आ जाएगा, ठीक है। तो फाइनल वॉल्यूम जो होगा वो होगा A cube, A plus B का होल क्यूब क्या होता है, A cube plus B cube plus three A square B, ठीक है, plus three A B square, ठीक है। अरे यही होता है ना, A cube plus A cube plus B cube, A plus B का होल क्यूब, ये होता है ना, ए प्लस बी का होल क्यूब क्या होगा, A cube plus B cube plus three A square B plus three A B square, ठीक है। अच्छा अब देखो डेल्टा एल बहुत छोटा है तो उसका क्यूब तो बहुत ही बहुत छोटा हो जाएगा और स्क्वायर भी छोटा हो जाएगा बहुत, तो हमारे पास जो फाइनल वॉल्यूम बचेगा ना अप्रोक्सीमेशंस के बाद, वो बचेगा L cube plus three L square delta L. और डेल्टा एल आप सभी लोगों को पता है बेटा कि लेंथ में जो चेंज आता है वो कितना आता है बेटा, सबको पता है ये बात, वो आता है अल्फा इनिशियल लेंथ और डेल्टा टी के बराबर, ठीक है। अब देखो ये बेटा अपने पास क्या है, एल क्यूब है, इसको इनिशियल वॉल्यूम लिखूंगा मैं अभी, ये अपने पास में बन जाएगा थ्री into alpha into L square और एल स्क्वायर, एल स्क्वायर और एल कितना हो जाएगा, एल क्यूब हो जाएगा और साथ में आ जाएगा delta T. L cube common आ जाएगा, जिसको मैं लेट से इनिशियल वॉल्यूम भी लिख सकता हूं, V plus V into three alpha delta T लिख देता हूं, एल क्यूब क्योंकि इनिशियल वॉल्यूम है, ठीक है ना। क्लियर है यहां तक के बाद सभी लोगों को। तो फाइनल वॉल्यूम जो आ रहा है बेटा अपने पास में वो आ रहा है V plus three alpha V into one plus three alpha, ये आ रहा है V into one plus three alpha delta T. Three alpha को हम बोलेंगे गामा, ठीक है। तो फाइनली अपने पास में one plus gamma delta T आ जाएगा वॉल्यूम एक्सपेंशन, ठीक है। गामा क्या है बेटा, what is gamma? Gamma है कोफिशिएंट ऑफ वॉल्यूम एक्सपेंशन, लिख लेना। और गामा की वैल्यू कितनी आ रही है, गामा की वैल्यू आ रही है बेटा थ्री अल्फा के बराबर। गामा को हमने किसके बराबर लिखा, थ्री अल्फा के बराबर लिखा, ठीक है। गामा की वैल्यू किसके बराबर आ रही है बेटा, गामा की वैल्यू आ रही है अपनी थ्री अल्फा के बराबर, ठीक है। बीटा की वैल्यू टू अल्फा थी। अगर लीनियर एक्सपेंशन का कोफिशिएंट अल्फा है तो एरियल का टू अल्फा होगा और वॉल्यूम का थ्री अल्फा होगा। एरियल को हम बीटा से डिनोट करेंगे, वॉल्यूम को हम गामा से डिनोट करेंगे, खत्म बात, और कुछ नहीं, ठीक है ना। क्लियर है यहां तक की बात सभी लोगों को। अच्छा, ये फाइनल वॉल्यूम है V plus gamma delta T. ऐसी एरिया क्या आ रहा था final, A initial area into one plus one plus beta delta T, और लेंथ क्या आ रही थी, initial length one plus alpha delta T, ठीक ठीक है बेटा, ठीक है ना। ये देखो, ये वॉल्यूम एक्सपांशन जितना हुआ है वो है, इसमें इनिशियल वॉल्यूम जोड़ दिया तो फाइनल वॉल्यूम बन गया, क्योंकि इनिशियल ये है, इससे जितना एक्सपांशन हुआ है वो ये है, ठीक है ना। क्लियर है यहाँ पे सब सब सभी लोगों को बहुत बढ़िया तरीके से। भाई फाइनल वॉल्यूम क्या होगा, इनिशियल प्लस जितना एक्सपांशन हुआ है, तो ये वाली टर्म है एक्सपेंशन जितना हुआ है वॉल्यूम में। सिमिलरली ये वाली टर्म थी जितना लीनियर एक्सपेंशन हुआ है, कहां गई ये वाली टर्म, क्योंकि इनिशियल लेंथ में अगर मैं एक्सपेंशन जोड़ दूंगा तो मेरे पास फाइनल लेंथ आ जाएगी ना, तो अल्फा एल डेल्टा टी ये एक्सपेंशन है लेंथ में, और beta L delta beta A delta T ये एरिया में एक्सपेंशन है, बीटा ए डेल्टा टी ये रहा, बीटा ए ये एरिया में एक्सपेंशन है, क्योंकि इनिशियल एरिया में मैं एक्सपेंशन जोड़ रहा हूं तो फाइनल एरिया आ रहा है मेरे पास में। तो इस तरह से जो <clears throat> सॉलिड्स हैं वो एक्सपेंड करते हैं, राइट। लेकिन वाटर जो है उसका एक्सपेंड करने का बहुत ही डिफरेंट तरीका है। अच्छा, सबसे पहले मैं अल्फा बीटा और गामा का रेशो बता देता हूं आपको, क्या होगा, one is to two is to three, ये पूछा जाता है कई बार, ठीक है, क्लियर है ना। अल्फा बीटा और गामा का रेशो पूछा जाता है, क्योंकि बीटा की जगह टू अल्फा लिखोगे, गामा की जगह थ्री अल्फा लिखोगे, अल्फा से अल्फा अल्फा कैंसिल आउट हो जाएगा, one is to two is to three आ जाएगा, ठीक। एनोमलस बिहेवियर ऑफ वाटर, यार ये ना अपने आप ही प्रकृति ने, देखो हमें कुछ करने की जरूरत पड़ी नहीं, ये नेचर ने अपने आप ऐसा सेट कर रखा था सारा सिस्टम, नेचर अपने आप इतना सब कुछ सेट करके दे दी हमें कि हमें कुछ करना ही नहीं पड़ा, राइट। जो एनोमलस बिहेवियर है वाटर का, वो क्या कहता है कि वाटर जो है उसकी डेंसिटी, वाटर की डेंसिटी जो है वो मैक्सिमम होती है फोर डिग्री सेंटीग्रेड पे। टेम्परेचर जब वाटर का फोर डिग्री सेंटीग्रेड होता है ना, वो मैक्सिमम होती है। अब डेंसिटी मैक्सिमम है, मास तो कांस्टेंट रहता है। मास बराबर क्या होता है? मास बराबर होता है वॉल्यूम इनटू डेंसिटी। अगर डेंसिटी मैक्सिमम है चार डिग्री पे, मास कांस्टेंट है, तो वॉल्यूम मिनिमम होगा। वही हमें यहां दिखाई दे रहा है इस कर्व में। मतलब, मतलब यह है कि चार डिग्री पे ना वाटर का, देखो ये टेम्परेचर है, ये वॉल्यूम है, ठीक है, वाटर का वॉल्यूम मिनिमम हो जाता है चार डिग्री सेंटीग्रेड पे, क्योंकि डेंसिटी मैक्सिमम हो जाती है। अगर आप चार से आगे जाओगे तो भाई साहब वॉल्यूम बढ़ने लगेगा, मतलब डेंसिटी कम होने लगी, और चार से पीछे जाओगे तो भी वॉल्यूम बढ़ने लगेगा। मिनिमम वॉल्यूम जो होता है वो चार डिग्री पे होता है वाटर का, यानी कि डेंसिटी मैक्सिमम होती है। आप पांच डिग्री छह डिग्री कितनी भी बढ़ा दो डिग्री, फिर टेम्परेचर को, वो डेंसिटी उसकी घटती रहेगी, यानी कि वॉल्यूम बढ़ता रहेगा। और अगर कम करोगे टेम्परेचर, मतलब चार से नीचे ले जाओगे तीन डिग्री दो डिग्री, तो भी वॉल्यूम बढ़ेगा, तो भी वॉल्यूम बढ़ेगा, यानी कि डेंसिटी कम होगी। अब इसका ना एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। क्या एग्जाम्पल है कि ना जो लेक्स होती हैं, तालाब होते हैं, नदियां होती हैं, ठीक है, अभी यहां तो अपने यहां इतनी बर्फ नहीं होती, लेकिन जहां कई जगह पे बेटा जो आपने देखा है ना, जहां पे पोलर बेयर वगैरह रहते हैं, जहां पे नदी जमी हुई होती है ऊपर से, नीचे तो पानी रहता है, ऊपर से सिर्फ जमी हुई रहती है नदी, ऊपर से नदी बिल्कुल जम गई है, या फिर ऊपर से जो लेक है बिल्कुल जम गई है। लेक जमती है जनरली, नदी तो फ्लो करती रहती है, लेक जो है ऊपर से जम गई है, लेकिन फिर भी उसके नीचे मछलियां वछलियां कछुए जो भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स है वो नीचे सेफ है, क्योंकि नीचे वाला पानी नहीं जम पाता है। क्यों नहीं जम, ऊपर ऊपर वाली लेयर जमती, क्यों नहीं जम पाता? देखो अगर टेम्परेचर मान लो क्या है, मतलब जमने के लिए टेम्परेचर चार से कम होना पड़ेगा। अब पहले मान लो टेम्परेचर था दस डिग्री, तो दस डिग्री से जैसे ही चार डिग्री पे आया टेम्परेचर, तो ऊपर की डेंसिटी मैक्सिमम हो गई, डेंसिटी मैक्सिमम हो गई। मैक्सिमम का मतलब क्या है, वॉल्यूम क्या होगा, मिनिमम होगा, तो वो कॉन्ट्रैक्ट हो जाती है ऊपर वाली सरफेस, ठीक है, और जमने लग जाती है। जैसे ही बेटा उसका डेंसिटी मैक्सिमम हो जाती है, ठीक है, तो वो नीचे, वो ऊपर वाला जो पानी वो नीचे आने की कोशिश करता है, भाई डेंसिटी मैक्सिमम हो गई, नीचे वाले पानी की डेंसिटी जो है वो अभी ये मान के चल रही है कि नीचे तक अभी इतना इफेक्ट नहीं हुआ है, ऊपर वाले पानी की डेंसिटी मैक्सिमम हो गई, जैसे ही चार डिग्री पे आया डेंसिटी मैक्सिमम, ऊपर वाला पानी नीचे गया, नीचे वाला पानी ऊपर आ गया, ठीक है। अब सुनो ध्यान से, अपने आप हो रहा है प्रोसेस। अब जैसे ही चार डिग्री से कम पे आएगा, चार डिग्री पे तो बर्फ नहीं जमती, बर्फ, बर्फ तो बेटा जो आइस का ट्रांसफॉर्मेशन होता है, आइस में वाटर का, वो जीरो डिग्री पे होता है, उससे कम पे होता है, ठीक है। तो जैसे ही चार डिग्री से कम पे आया टेम्परेचर, अब डेंसिटी घट गई ऊपर की, क्या हो गई, घट गई डेंसिटी। सोच के देखो अब सॉरी डेंसिटी, हाँ डेंसिटी घट गई, चार डिग्री पे मैक्सिमम थी, वो नीचे आया ऊपर चला गया, ठीक है। अब डेंसिटी घट गई, घटने के कारण डेंसिटी वो ऊपर वाला पानी ऊपर ही फैलता रहता है, ऊपर ही फैलता रहता है, मतलब ऊपर ही तैरता रहता है। अरे डेंसिटी अगर ऊपर वाले पानी की कम हो गई तो पानी नीचे तो जाएगा नहीं, डूबेगा नहीं, क्योंकि अगर नीचे डूबना है पानी में किसी को तो डेंसिटी उसकी ज्यादा होनी चाहिए सब्सटेंस की। अगर ऊपर वाले पानी की डेंसिटी कम हो गई, चार से नीचे क्या होता है, ऊपर वाले पानी की डेंसिटी कम हो जाती है और फैल जाता है, फैल जाता है और वहीं के वहीं वो जमना स्टार्ट हो जाता है, क्योंकि वॉल्यूम बढ़ेगा, डेंसिटी कम हो गई तो वॉल्यूम बढ़ने लगा और वो ऊपर ही तैरने लगा और वहीं के वहीं बर्फ जमना स्टार्ट हो जाती है, और जिसकी वजह से नीचे जो है वहां तक बर्फ जम नहीं पाती है, जिसकी वजह से नीचे जो है सर्वाइवल कर जाते हैं अपने जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं। ये सारी चीज यहां पे बताई हुई है, इसको आप लोग पढ़ सकते हो, ठीक है ना। क्लियर है बेटा, क्लियर है। चलो अब <coughs> आगे की बात करते हैं बेटा। <coughs> कैलोरीमेट्री, ये हीट थर्मल एक्सपेंशन वाला पार्ट हमारा हो गया है। अब हमें कैलोरीमेट्री की चर्चा करनी है। वही सेम चीज जो मैंने हीट की डेफिनेशन आपको लेक्चर को स्टार्ट करते टाइम बताई थी, वही सेम चीज यहां लिखी हुई है कि एक बॉडी से दूसरी बॉडी में ट्रांसफर होती है हीट, हाई टेम्परेचर वाली बॉडी से लो टेम्परेचर वाली की तरफ ट्रांसफर होती है। जिस बॉडी से हीट जा रही है उसका टेम्परेचर घटेगा, जिस बॉडी में जा रही है उसका टेम्परेचर बढ़ने लगेगा, और एक टाइम के बाद दोनों का टेम्परेचर सेम हो जाएगा, जिसे हम स्टेट ऑफ थर्मल इक्विलिब्रियम कहते हैं। ये ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं सभी लोग, ठीक है ना। अब हीट जो है बेटा <clears throat> उसके भी बारे में हम बात करें, उसके बाद कैलोरी वगैरह की बात हम लोगों को करनी है, ठीक है। <clears throat> चलो तो कैलोरी जो है उसकी बात कर लेते हैं। हीट की जो यूनिट होती है उसकी मैं बारे में बात कर रहा हूं। तो एक कैलोरी जो होती है ना, एक कैलोरी, वैसे तो आगे डेफिनेशन लिखी हुई है, मैं यहीं पे बता देता हूं। पहले हीट की जो यूनिट है ना वो कैलोरी होती थी, अभी तो जूल है, क्योंकि एनर्जी है हीट। पहले लोग इसको एनर्जी नहीं मानते थे, इसको कुछ और मानते थे। हीट को पहले लोग मानते थे ये कुछ ऐसी क्वांटिटी है जो किसी भी सब्सटेंस का टेम्परेचर बढ़ाया घटा सकती है, ये ऐसी क्वांटिटी है। लेकिन बाद में वर्क के बराबर ही हीट का जब वैल्यू निकला तो इसे जूल में कन्वर्ट कर दिया गया, क्योंकि जूल और एनर्जी एक दूसरे के क्या होते हैं, इक्विवेलेंट होते हैं। तो हीट को एनर्जी कंसीडर किया गया which is equal to work also, तो हमने बेटा इसको बाद में कन्वर्ट करके जूल कंसीडर कर लिया, ठीक है। एक कैलोरी का मतलब होता है एक ग्राम वाटर का, एक ग्राम वाटर का टेम्परेचर एक डिग्री बढ़ाने के लिए जो हीट दी जाती है, heat required to raise temperature of one gram water by one degree centigrade. जो हीट दे रहे हो आप किसी भी <clears throat> वाटर के एक ग्राम का एक डिग्री सेंटीग्रेड बनाने के लिए, वाटर के एक ग्राम का एक डिग्री सेंटीग्रेड बनाने के लिए जो आपको उसको हीट दे रहे हो ना वाटर को, वो वैल्यू एक कैलोरी के बराबर है, ठीक है। एसआई यूनिट जूल होती है और one calorie is equals to four point two joule.
लगभग लगभग ऐसे होता है, ठीक है, ठीक है ना, क्लियर सभी लोगों को। अब आगे बात करूं अगर मैं स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी की, तो बेटा amount of energy required to raise the temperature of unit mass of a substance by 1 degree centigrade is called specific heat. It is represented by S. C से नहीं दिखाएंगे इसे, हम एस से ही दिखाएंगे, ठीक है, सी से तो कुछ और दिखाएंगे हम। अच्छा सर ये तो अभी कैलोरी की जैसी डेफिनेशन लग रही है हमें। बेटा कैलोरी में ना जो हम टेम्परेचर बढ़ा रहे थे, याद करो 1 ग्राम वाटर का बढ़ा रहे थे, यूनिट वाटर का बढ़ा रहे थे, यहां पे किसी भी सब्सटेंस का है। अरे ऐसा थोड़ी ना है कि हमें वाटर के साथ ही डील करना है। Calorie is defined for water. Calorie का मतलब क्या है? कैलोरी का मतलब है कि 1 ग्राम वाटर का टेम्परेचर 1 डिग्री बढ़ाने के लिए जो एनर्जी दे रहे हो वो एक कैलोरी है। लेकिन स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी का मतलब क्या है? स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी का मतलब यह है कि कोई भी सब्सटेंस हो, वाटर नहीं, कोई भी सब्सटेंस हो, उसके 1 ग्राम का मास का अगर आप टेम्परेचर 1 डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ा रहे हो तो इसे आप लोग क्या कहेंगे बेटा? स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी कहेंगे। तो इसकी डेफिनेशन क्या आ जाएगी बेटा स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी की? इसको ऐसे दिखाएंगे कि 1 ग्राम सब्सटेंस का मास का टेम्परेचर 1 डिग्री बढ़ाने के लिए जो हीट दी जा रही है उसे हम लोग क्या कहेंगे? स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी कहेंगे। ठीक है, क्लियर है सभी लोगों को? तो क्यू की वैल्यू क्या आ जाएगी? एम एस डेल्टा टी आ जाएगी। ठीक है ना। ये क्यू क्या है बेटा? Heat given. कब हीट गिवन है ये भाई? 1 ग्राम मास का टेम्परेचर 1 डिग्री बढ़ा रहा हूं तो S बराबर Q हो जाएगा। मतलब स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी उस एनर्जी के बराबर है जो आप किसी सब्सटेंस को दे रहे हो जब आप उसकी सब्सटेंस के 1 ग्राम का मास 1 डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ाना चाह रहे हो। ठीक है, क्लियर है? क्लियर है? डेफिनेशन तो लिखी हुई है, क्लियर हो भी गई होगी, बिल्कुल सिंपल सी चीज है। तो जब भी हम किसी भी पर्टिकुलर सब्सटेंस का, का टेम्परेचर बढ़ाना चाहेंगे, if we want to increase temperature of any substance, या हम उसका टेम्परेचर घटाना चाहेंगे, तो हम उसे M S delta T heat देंगे या उससे M S delta T heat लेंगे। अगर मान लो मेरे को किसी एम मास का टेम्परेचर डेल्टा टी बढ़ाना है और उस मास की स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी है एस, कितना बढ़ाना है टेम्परेचर? डेल्टा टी बढ़ाना है, तो मैं कितनी हीट दूंगा? M S delta T. यह बेटा जो हीट बढ़ाने या सॉरी टेम्परेचर बढ़ाने या घटाने के लिए जो एनर्जी है ना, वो ली और दी जो जा रही है उसकी वैल्यू है। बेसिकली क्या लिखा हुआ है? ये लिखा हुआ है कि एम मास के सब्सटेंस का टेम्परेचर डेल्टा टी बढ़ाना चाहते हो तो उसको इतनी हीट दे दो, एम एस डेल्टा टी। और अगर टेम्परेचर डेल्टा टी घटाना चाहते हो तो उससे ले लो इतनी हीट, कितनी? एम एस डेल्टा टी। खत्म, बिल्कुल खत्म। मान लो एग्जाम्पल के लिए मैं अगर आपको बताऊं कि आपको बोला जाए कि <laughs> आ, दो किलोग्राम वाटर है, उसका टेम्परेचर बढ़ाना है, कितना बढ़ाना है, मान लो 50 डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ाना है, तो कितनी एनर्जी की रिक्वायरमेंट होगी? तो हम कहेंगे भाई साहब एनर्जी की रिक्वायरमेंट होगी delta Q, sorry Q is equals to mass कितना है बेटा, मास है दो किलोग्राम, इसको हम ग्राम में लिखेंगे, किसमें लिखेंगे, ग्राम में, क्योंकि एक ग्राम का टेम्परेचर बढ़ाने के लिए जो एनर्जी चाहिए वो तो हमें पता है, एक कैलोरी है ना, एक कैलोरी, तो 2000 ग्राम के लिए कितनी एनर्जी चाहिए होगी? अरे एक ग्राम के लिए एक कैलोरी चाहिए, तो 2000 ग्राम के लिए कितनी चाहिए होगी, 2000 कैलोरी। बट एक डिग्री बढ़ाने के लिए, 50 डिग्री बढ़ाने के लिए कितनी चाहिए होगी, 50 से मल्टीप्लाई कर दो, 50 से मल्टीप्लाई कर दो, सिंपल सी बात है, बिल्कुल सिंपल, ठीक है। देखो या तो ऐसे कर लो आप इसको, 2000 ग्राम में लिखा into specific heat of water होती है वन, कितनी होती है वन, क्योंकि स्पेसिफिक हीट का मतलब क्या है कि किसी भी सब्सटेंस के यूनिट मास का टेम्परेचर वन डिग्री बढ़ाना है। अब वो मास अगर वाटर है तो वाटर के यूनिट मास का टेम्परेचर बढ़ाने के लिए वन डिग्री तो एक कैलोरी की जरूरत होती है, तो कैलोरी की डेफिनेशन है। तो भैया स्पेसिफिक हीट ऑफ वाटर जो होती है एस डब्ल्यू, ये होती है वन, ठीक है। और यूनिट क्या आ जाएगी बेटा, यहां से देख लो, ये आ जाएगी one calorie per gram degree centigrade. और स्पेसिफिक हीट ऑफ आइस जो होती है वो होती है हाफ, आइस की जो स्पेसिफिक हीट होती है वो होती है half calorie per gram degree centigrade, ठीक है। इतनी एनर्जी चाहिए होगी। स्पेसिफिक हीट ऑफ वाटर क्या है, वन है। कितना टेम्परेचर बढ़ाना, पचास डिग्री बढ़ाना है, कितने मास का, ग्राम में रखा है यहाँ पे दो हजार ग्राम का, तो इतनी हीट चाहिए होगी। और चाहे इसको ऐसे करके देख लो कि एक ग्राम वाटर का बढ़ाने के लिए जो चाहिए एनर्जी वो एक कैलोरी, तो दो हजार ग्राम का बढ़ाने के लिए चाहिए होगी दो हजार कैलोरी। और ये था एक डिग्री बढ़ाने के लिए चाहने वाली एनर्जी, हमें बढ़ाना पचास डिग्री, तो एक डिग्री के लिए चाहिए दो हजार, दो हजार ग्राम का एक डिग्री बढ़ाने के लिए एनर्जी चाहिए दो हजार, तो पचास डिग्री बढ़ाने के लिए कितनी चाहिए, मल्टीप्लाइड बाई फिफ्टी, बस यही आ रहा है, सिंपल, एकदम सिंपल है, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं, ठीक है ना। तो बेटा इस तरह से हम इन फॉर्मूलों का यूज करेंगे, कुछ सवाल हैं वो भी करेंगे ही, डेफिनेट सी बात है। अच्छा, अब यहां पे एक चीज का ध्यान रखना है कि जब मैं हीट दे रहा हूं या ले रहा हूं सब्सटेंस से, तो उसकी स्टेट चेंज नहीं हो रही है। मतलब पानी है तो वो पानी बन रहा है, मतलब पानी है उसको हीट ले लूं या दे दूं, जब भी मैं स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी की बात कर रहा हूं तो स्टेट चेंज नहीं हो रही है सब्सटेंस की, मैं उससे हीट ले लूं या मैं उसको हीट दे दूं, अगर पानी है तो बर्फ नहीं बनेगा, स्टीम नहीं बनेगा, सिर्फ और सिर्फ पानी की फॉर्म में ही रहेगा, खत्म बात। अब बात आ जाती है मोलर स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी, इसको हम दिखाते हैं सी से, किससे, सी से। अभी देखो, अभी जो हमने स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी पढ़ी वो थी यूनिट ग्राम का, यानी कि एक ग्राम का मास, एक ग्राम मास का टेम्परेचर एक डिग्री बढ़ाने के लिए जो एनर्जी दी गई थी। अब ये मोलर स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी का मतलब क्या है, एक मोल सब्सटेंस का टेम्परेचर अगर मैं एक डिग्री बढ़ाना चाहूं तो जो हीट देनी पड़ेगी वो होगी बेटा molar specific heat capacity के बराबर। यानी कि अगर आप किसी एन मोल सब्सटेंस का, किसी एन मोल सब्सटेंस का टेम्परेचर डेल्टा टी बढ़ाना चाहते हो तो आपको N C delta T energy देनी पड़ेगी। अगर आप एन मोल सब्सटेंस का, बेटा यूनिट सब्सटेंस के लिए तो ये फॉर्मूला है, तो क्यू की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एन सी डेल्टा टी हो जाएगी। मोलर स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी का मतलब क्या है, यूनिट मोल, एक मोल मास का टेम्परेचर आप एक डिग्री बढ़ाते हो तो जो एनर्जी देनी पड़ रही है उसे आप मोलर स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी कहोगे, है ना। इसी फॉर्मूला से मैं रिलेट कर सकता हूं कि एन नंबर ऑफ मोल्स का अगर आप, अ, टेम्परेचर डेल्टा टी बढ़ाना चाह रहे हो तो एनर्जी जो देनी पड़ेगी वो एन सी डेल्टा टी देनी पड़ेगी। बस वहां पे एस था, यहां पे सी है। इस, इस, इस टर्म की और इस particular, uh, molar specific heat capacity की बात हम नेक्स्ट चैप्टर में ज्यादा करेंगे, थर्मोडायनेमिक्स में और काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस में। यहां तो बेटा इतने से काम चल जाएगा, ठीक है ना। अब एक और टर्म आती है जिसे हम कहते हैं लेटेंट हीट। लेटेंट हीट का मतलब क्या है ये समझ लो, ठीक है। ये भी बेटा एक एनर्जी है, ठीक है, जैसे स्पेसिफिक हीट थी ऐसे ये लेटेंट हीट है। ये ना फेज चेंज के लिए दी जाती है। ये कब काम में आती है, जब किसी सब्सटेंस का फेज चेंज हो रहा है, यानी कि वाटर से आइस बन रही हो, या वाटर से स्टीम बन रही हो, या आइस से वाटर बन रहा हो, ठीक है, या स्टीम से वाटर बन रहा हो, उस केस में हम लेटेंट हीट यूज करते हैं, ठीक है। और किसी भी, <clears throat> सुन लो ध्यान से, किसी भी एम मास के सब्सटेंस की स्टेट चेंज करने के लिए जो हीट दी जाती है ना, वो होती है एम इंटू एल। ये एल क्या है, लेटेंट हीट है। क्या है बेटा ये Q? Energy required to change phase of a substance of mass m at constant temperature, at constant temperature. मतलब क्या है, मतलब यह है कि जब आप किसी सब्सटेंस की फेज चेंज कर रहे होगे तो आप Q जो दे रहे होगे, Q L लिख लो इसे, लेटेंट हीट से जानेंगे इस एनर्जी को, उसकी वैल्यू होगी M into L. L is the latent heat of the substance, वो अलग-अलग सब्सटेंस के लिए अलग-अलग होगी। M मास के सब्सटेंस की स्टेट चेंज करनी है तो आप एनर्जी दोगे। अब जब आप एनर्जी दे रहे हो ना तो स्टेट ही चेंज होगी। वहां पे बेटा ध्यान रखना टेम्परेचर चेंज नहीं होगा, एट कांस्टेंट टेम्परेचर लिख दिया मैंने साफ साफ, वहां टेम्परेचर चेंज नहीं होगा, सिर्फ और सिर्फ क्या चेंज होगी, स्टेट चेंज होगी, ठीक है ना, क्लियर है। अच्छा, जैसे कि आप सभी लोगों को पता होगा, जो हम, अ, ट्रांसफॉर्मेशन पढ़ेंगे अभी वो वाटर का ही पढ़ेंगे, कि जब आप वाटर से और आइस की बात करोगे, ठीक है, वाटर से और आइस की बात करोगे तो ये ट्रांसफॉर्मेशन सिर्फ जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पे हो सकता है कि अगर आपको वाटर से आइस बनानी है तो वाटर से एनर्जी लोगे आप कितनी, एम जितना मास दिया हुआ वाटर का into latent heat of water, अभी बात करूंगा कितनी होती है, ठीक है भाई साहब। अगर आपको एम मास का वाटर दिया हुआ है और उससे आइस बनानी है तो आप उसमें से एनर्जी लोगे ताकि उसका टेम्परेचर कम हो, नहीं नहीं नहीं, उसकी फेज चेंज हो, ये याद रखना है भाई। दो काम होंगे, आप एनर्जी दे के, आप एनर्जी दे के टेम्परेचर भी बढ़ा सकते हो, स्टेट भी चेंज कर सकते हो। जब टेम्परेचर बढ़ाओगे तो स्टेट सेम रहेगी, और जब स्टेट चेंज कर रहे हो तो टेम्परेचर सेम रहेगा। बस ये बात आपको समझ में आनी चाहिए। जब आप टेम्परेचर बढ़ा रहे हो किसी सब्सटेंस का तो उसकी स्टेट चेंज नहीं हो सकती, सेम रहेगी, और जब आप स्टेट चेंज कर रहे हो तो टेम्परेचर चेंज नहीं हो सकता, सेम रहेगा, ठीक है। तो मान लो आप ना वाटर से आइस बनाना चाहते हो तो टेम्परेचर जीरो डिग्री ही रहेगा, आप इससे एनर्जी निकाल लो एम इंटू एल, उसके बाद ये बन जाएगा जीरो डिग्री पे आइस, जीरो डिग्री से वाटर पे जीरो डिग्री पे आइस बनेगी, टेम्परेचर चेंज नहीं होगा। अगर आप आइस से वाटर बनाना चाहते हो तो आप एनर्जी दोगे आइस को, एम इंटू एल जितना भी मास है आइस का और latent heat of ice, M into L इतनी एनर्जी आप दोगे, किसको दोगे, आइस को दोगे। इससे जीरो डिग्री पे ही वाटर बनेगा, वाटर का टेम्परेचर चेंज नहीं होगा, जितने डिग्री पे आइस रखी हो उतनी डिग्री पे वाटर बनेगा, सिर्फ स्टेट चेंज होगी। जब स्टेट चेंज होगी तो टेम्परेचर विल रिमेन सेम, और जब टेम्परेचर चेंज होगा तो स्टेट विल रिमेन सेम, ठीक है। अगर मैं बात करूं वाटर से स्टीम, तो ये ट्रांसफॉर्मेशन सिर्फ और सिर्फ दोनों डायरेक्शन में हो सकता है, बट हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड पे ही होगा। और इन्हीं ट्रांसफॉर्मेशन की हमें चर्चा करनी है, इन्हीं ट्रांसफॉर्मेशन की हमें चर्चा करनी है, ठीक है। अब नेक्स्ट जो है बेटा उस कहानी को समझते हैं। Latent heat of fusion, it is the quantity of heat required to change. अब किलो कैलोरीज लिख दिया इसने, अगर कैलोरीज में बात करेगा तो मैं एक ग्राम की बात करूंगा, इसने किलो कैलोरी लिख दिया तो एक किलोग्राम मास की बात कर रहा है, ठीक है। तो सॉलिड से लिक्विड में बनाने के लिए, मतलब मैं लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन की दूसरी डेफिनेशन लिख देता हूं, हीट या energy required to change one gram mass from solid to liquid, ठीक है। अगर आप सॉलिड से लिक्विड में, जैसे आइस से किस में जाना चाह रहे हो बेटा, आइस से आप जाना चाह रहे हो वाटर में। अब देखो टेम्परेचर चेंज नहीं होगा, ध्यान रखना। किस में जाना चाह रहे हो आप, वाटर में जाना चाह रहे हो, तो किस टेम्परेचर पे जा सकते हो, सिर्फ जीरो डिग्री पे। जीरो डिग्री पे आइस से ही जीरो डिग्री पे वाटर बन सकता है। अगर आपके पास आइस है माइनस पंद्रह डिग्री पे, तो पहले उसका टेम्परेचर बढ़ा के जीरो करो, तो पहले टेम्परेचर बढ़ाओ, लेटे पहले स्पेसिफिक हीट यूज करो टेम्परेचर बढ़ाने के लिए, फिर उसकी स्टेट चेंज होगी, डायरेक्ट नहीं हो सकती। पहले आइस का टेम्परेचर बढ़ेगा फिर वो वाटर में कन्वर्ट होगी, ठीक है। चलो, latent heat of fusion for ice जो होती है 80 कैलोरी पर ग्राम होती है। मतलब इसे हम लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन कहते हैं कि आप आ, सॉलिड से लिक्विड में जा रहे हो तो जो एनर्जी रिक्वायर्ड है सॉलिड से लिक्विड में कन्वर्ट करने के लिए। अच्छा, लिक्विड से सॉलिड में अगर कन्वर्ट करना है तो एनर्जी लेनी पड़ेगी, तो अल्टरनेटिव डेफिनेशन भी बन सकती है कि energy taken from a liquid to convert its 1 gram into solid. अगर सॉलिड से लिक्विड जा रहे हैं तो एनर्जी देनी पड़ेगी, लिक्विड से सॉलिड आ रहे हैं तो एनर्जी लेनी पड़ेगी, और दोनों ही केस में हम उसे लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन कहेंगे। याद होना चाहिए सभी लोगों को लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन, यानी कि जब भी आइस से वाटर, वाटर से आइस कन्वर्जन हो रहा हो तो इसे यूज करेंगे 80 कैलोरी पर ग्राम या किलो कैलोरी पर किलोग्राम। वो एक बात है कि दोनों तरफ ऊपर नीचे हजार हजार से मल्टीप्लाई कर दिया है। अब ऐसी लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन भी होती है। लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन क्या होती है कि भाई क्वांटिटी आपको रिक्वायर्ड है, किसकी क्वांटिटी आपको हीट की रिक्वायर्ड है, क्या करने के लिए, क्या करने के लिए, to change 1 gram of liquid into vapour. 1 gram liquid को वेपर में कन्वर्ट करने के लिए एट इट्स बॉइलिंग पॉइंट, ये भी याद रखना है, at its boiling point, boiling point पे होगा। और पुराना वाला काम लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन में बेटा जो हीट रिक्वायर्ड थी वो मेल्टिंग पॉइंट पे होता सारा काम, ये होगा बॉइलिंग पॉइंट पे, ठीक है ना। चलो जी बहुत बढ़िया। कि एक ग्राम सब्सटेंस है लिक्विड फॉर्म में, उसको वेपराइज में करना है, मतलब उसकी वेपर बना देनी है, तो जो हीट दूंगा वो होगी लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन। और लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन यानी कि एलवी जो होती है किसके लिए बेटा, अरे अगर वाटर की मैं बात करूं, एक ग्राम वाटर को अगर आप कन्वर्ट करना चाह रहे हो ना एक ग्राम स्टीम में 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे, तो वो वैल्यू होगी 540 कैलोरी, ठीक है ना, पर ग्राम। ठीक है बेटा, क्लियर है यहां तक की बात सभी लोगों को? क्लियर है यहां तक की बात सभी लोगों को? क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है। चलो तो अब मैं थोड़े से बेसिक्स आप लोगों को बता देता हूं। क्या बेसिक्स है कि जब भी आपको टेम्परेचर बढ़ाना है किसी सब्सटेंस का तो आप फॉर्मूला कौन सा यूज करेंगे, एम एस डेल्टा टी, क्योंकि वहां टेम्परेचर ही बढ़ सकता है और घट सकता है, स्टेट चेंज नहीं होगी। लेकिन अगर आपको किसी सब्सटेंस की स्टेट चेंज करनी है तो आप फॉर्मूला यूज करोगे एम इंटू एल। यहां कांस्टेंट टेम्परेचर रहेगा लेकिन स्टेट चेंज हो जाएगी। ठीक है, क्लियर है बेटा सभी लोगों को? क्लियर है, बिल्कुल सिंपल सी बात है, अभी कुछ एग्जांपल से क्लियर हो जाएगा। अच्छा, ये वाटर का ग्राफ दिया हुआ है कि वाटर जो है उसका, अगर आप उस वाटर को ले जाना चाहते हो, सॉरी आइस है, आइस को वाटर और फिर उसको ले जाना चाहते हो वाटर से स्टीम की फॉर्म में, तो कैसे उसमें ट्रांसफॉर्मेशन होता है, ठीक है ना, सुन लो ध्यान से। अच्छा मैं पहले ये बता देता हूं आप लोगों को, ठीक है। मान लो आपके पास में माइनस एक्स डिग्री सेंटीग्रेड पे आइस है, ठीक है, और आप इस आइस से बनाना चाहते हो, ठीक है, माइनस एक्स डिग्री सेंटीग्रेड की क्या है, माइनस बीस डिग्री सेंटीग्रेड की मान लेते हैं। चलो बीस डिग्री सेंटीग्रेड की आइस है और आप इससे बनाना चाहते हो एक सौ पचास डिग्री सेंटीग्रेड पे स्टीम, तो कैसे बनाओगे, तो कैसे बनाओगे, क्या क्या ट्रांसफॉर्मेशन होंगे भाई? आइस से डायरेक्ट स्टीम तो बन नहीं सकती, आइस से बनाएंगे हम पहले वाटर, लेकिन आइस से वाटर का जो कन्वर्जन है सिर्फ और सिर्फ पॉसिबल है जीरो डिग्री पे, और आइस है हमारी बीस डिग्री पे। तो पहले हमें आइस का टेम्परेचर बढ़ाना पड़ेगा। कितना बढ़ाना पड़ेगा? एम एस डेल्टा टी। मान लो ये एम ग्राम है, ठीक है, तो स्टीम के भी एम ग्राम ही बनेंगे, ठीक है, क्लियर है। तो हमने क्या किया, पहले एम ग्राम का टेम्परेचर बढ़ाया। कितना बढ़ा रहा है बेटा? बीस डिग्री। तो इसमें एनर्जी लगेगी M into S ice into delta T. बीस डिग्री टेम्परेचर बढ़ा दिया मैंने। डेल्टा टी कितना बढ़ा? अरे माइनस बीस से जीरो ला रहा हूं तो टेम्परेचर कितना बढ़ रहा है? बीस डिग्री बढ़ रहा है, एम एस डेल्टा टी, ठीक। अच्छा, अब यहां मिल गई मुझे जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पे आइस। क्या मिल गई मुझे? जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पे आइस। मैंने माइनस बीस डिग्री सेंटीग्रेड पे आइस थी, सबसे पहले मुझे आइस को जीरो डिग्री पे लाना था, क्योंकि आइस से वाटर का ट्रांसफॉर्मेशन जीरो डिग्री पे ही पॉसिबल है। तो मैंने एनर्जी दी, इतनी एनर्जी लग गई मेरी, ठीक है, बहुत बढ़िया, बन गई जीरो डिग्री आइस। अब इसे मैं वाटर में कन्वर्ट कर सकता हूं, और आइस से जो वाटर में जीरो डिग्री पे कन्वर्ट होगा वो जीरो डिग्री ही टेम्परेचर रहेगा। क्यों जीरो डिग्री रहेगा? क्योंकि भाई साहब जब भी स्टेट चेंज करेंगे तो टेम्परेचर कांस्टेंट रखना है। आइस जीरो डिग्री पे है तो वाटर भी जीरो डिग्री पे ही रहेगा। अच्छा, तो इस ट्रांसफॉर्मेशन में एनर्जी कितनी देनी पड़ेगी? M into latent heat of fusion of ice, जो कि कितनी होती है? अस्सी, एटी, अभी पढ़ा था ना, ठीक है ना। चलो, अब जीरो डिग्री वाटर मिल गया, वाटर से स्टीम बनानी है, लेकिन वाटर से स्टीम बनेगी सौ डिग्री पे, तो पहले इसे सौ डिग्री पे लाओ। तो भाई मैं इसमें और एनर्जी दी मैंने, कितनी? टेम्परेचर बढ़ाने के लिए एनर्जी कितनी देते हैं? एम एस डेल्टा टी। तो मैं लिखूंगा mass of water, specific heat of water into temperature कितना बढ़ाना है? सौ डिग्री। तो यहां पे मुझे मिल जाएगा सौ डिग्री पे वाटर। क्या मिल गया? सौ डिग्री सेंटीग्रेड पे वाटर। अब इसे मैं स्टीम में चेंज कर सकता हूं, सौ डिग्री पे तो कन्वर्जन पॉसिबल है वेपराइजेशन की हीट से, है ना। तो बेटा मैंने क्या किया, इसको एनर्जी दी और यहां मुझे मिल गया। अब जब भी फेज चेंज होगी, स्टेट चेंज होगी, टेम्परेचर मत बदलना। सौ डिग्री पे वाटर है तो सौ डिग्री पे स्टीम मिलेगी, हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड पे स्टीम मिल गई। एनर्जी कितनी देनी पड़ेगी? M mass of water into latent heat of vaporisation. State change के लिए एम एल और टेम्परेचर चेंज के लिए एम एस डेल्टा टी। बस याद रखना, खत्म कैलोरीमेट्री। अच्छा, अब हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड पे स्टीम मिल गई, मुझे चाहिए कितने पे? एक सौ पचास पे, तो बढ़ा दो टेम्परेचर।
M S steam, अरे भाई स्टीम की स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी, स्टीम से स्टीम का टेम्परेचर बढ़ाना है तो स्टीम की स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी आएगी मल्टीप्लाइड बाय टेम्परेचर का डिफरेंस। बस ऐसे कोई भी दुनिया भर के सवाल होंगे तो मैंने बहुत बढ़िया सवाल करवा दिया, वो सारे सवाल तुम लोग कर सकते हो, सिंपल एज दैट। कोई भी सवाल आप लोगों को दिया जाए, अब आप लोग उस सवाल को बड़े इजीली, बड़े प्यार से, बड़े आराम से सॉल्व कर सकते हो बेटा, ठीक है ना। चलिए, तो ये एक एग्जाम्पल था कन्वर्जन का, और इसी तरह से वाटर का कन्वर्जन दिखाया हुआ है कि पहले जब आप आइस दे रखी है आपको, तो आइस का आप क्या करो बेटा, आइस का आप टेम्परेचर बढ़ाओ और उसे जीरो डिग्री पे लेके आओ। जब आइस जीरो डिग्री पे आ गई है तो भाई साहब उसका स्टेट चेंज करो, मेल्ट करो उसे टेम्परे हीट देके, ठीक है। देखो टेम्परेचर नहीं बढ़ा है, टेम्परेचर कांस्टेंट है, मेल्ट हो गई आइस, यहाँ जीरो डिग्री वाटर मिल गया है। जीरो डिग्री वाटर को अगर आप चेंज करना चाह रहे हो स्टीम में, तो पहले वाटर को हंड्रेड डिग्री टेम्परेचर पे ले जाओ, ले गए हंड्रेड डिग्री पे। अब उसको लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन दो, Q is equals to M L, तो भाई साहब उसका वाटर का स्टीम मिल जाएगा। अब स्टीम का टेम्परेचर बढ़ाना है तो बढ़ाते रहो, उसके आगे तो कोई पॉसिबल स्टेट ही नहीं है, ठीक है ना। तो ये छोटा सा ग्राफ यही चीजें बता रहा है, हालांकि नॉट सो इंपॉर्टेंट, जो मैंने बताया चीज आपको एग्जाम्पल के through, that was most important thing, ठीक है। अब मान लीजिए दो सब्सटेंस है, उनको मैं मिक्स करता हूं, ठीक है। लेट से एक है मेरे पास लिक्विड ए, हर एक स्टेट में पॉसिबल है, डिंग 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 डिंग, और एक है मेरे पास लिक्विड बी, ठीक है ना। मैं ये मान लेता हूं ये टी वन टेम्परेचर पे है और ये टी टू टेम्परेचर पे है, ठीक है, क्लियर है। मैं ये मान रहा हूं T one is greater than T two है, मतलब पहले वाला जो सब्सटेंस है वो ज्यादा गर्म है, दूसरा वाला ठंडा है थोड़ा। मतलब एक, मतलब ऐसा मानो आधी बाल्टी पानी गर्म है बढ़िया खोलता हुआ, और आधी बाल्टी पानी ठंडा है, नॉर्मल रूम टेम्परेचर दस बीस डिग्री सेंटीग्रेड पे। दोनों को मिलाओगे तो जो मिक्सचर बनेगा ना तो वो पूरा ठंडा होगा ना वो पूरा गर्म होगा। मिक्सचर जो बनेगा उसका टेम्परेचर होगा टी, कितना होगा टी, ठीक है। अब ये टी जो टेम्परेचर बना है ना मिक्सचर का, ये जो लोअर टेम्परेचर वाला था उससे तो ज्यादा होगा और हायर टेम्परेचर से कम होगा, ये तो सबको पता है। अरे भाई एक आधी बाल्टी ली हमने गरम गरम खौलती हुई पानी की और आधी बाल्टी ली हमने ठंडे पानी की, ठंडे पानी में हमने गर्म पानी डाल दिया, तो टोटल जो मिक्सचर है उसका टेम्परेचर ठंडे से तो ज्यादा है, बट जो गरम गरम था उससे कम है, उससे नहा सकते हैं हम लोग।
समझ गए क्या कहने की कोशिश कर रहा हूं कि जब दो मिक्सचर को आप मिक्स करोगे तो जो मिक्सचर का टेम्परेचर होगा वो कम वाले से तो ज्यादा होगा और ज्यादा वाले से कम होगा, कम वाले से ज्यादा होगा, ज्यादा वाले से कम होगा। ये होगा मिक्सचर का टेम्परेचर। अब ऐसा हुआ क्यों भाई? हमने इसके मॉलिक्यूल्स के पास ज्यादा एनर्जी है क्योंकि टेम्परेचर हाई है इसका, इसके मॉलिक्यूल के पास कम एनर्जी है। जैसे हमने इसको मिक्स किया तो हाई एनर्जी वाले मॉलिक्यूल्स ने लो एनर्जी वाले मॉलिक्यूल को एनर्जी दे दी, तो इसके जितने, अरे हाई से लो की तरफ ट्रांसफर होगा जब दोनों को मिक्स कर देंगे तो हाई से लो की तरफ ट्रांसफर होगा। तो भाई साहब फाइनली जब इस पूरे मिक्सचर का टेम्परेचर टी हो गया, जब पूरे मिक्सचर का टेम्परेचर हो गया टी, सुनना ध्यान से, तो उस केस में हुआ क्या कि जो एनर्जी कम वाले मॉलिक्यूल थे जिनका टेम्परेचर था T2, उनको एनर्जी दे दी जिनकी एनर्जी ज्यादा थी T1 temperature वाले मॉलिक्यूल ने। तो T1 का टेम्परेचर घट के T हुआ और T2 का टेम्परेचर बढ़ के T हुआ, तभी तो सारे मॉलिक्यूल का T है। यानी कि जो एनर्जी हाई एनर्जी वाले पार्टिकल्स ने दी है वही एनर्जी तो लो एनर्जी वाले पार्टिकल्स ने ली है, और तो कोई है ही नहीं सिस्टम में। यानी कि energy lost by liquid A बराबर है on energy gained by liquid B. जो लिक्विड ए ने एनर्जी लॉस की है मिक्सिंग में, वही तो बी ने गेन, गेन की है। तो एनर्जी लॉस जब करी ए ने, तो ए के पार्टिकल का टेम्परेचर हो गया टी, T1 से घटके, और जो एनर्जी गेन की है T2 वाले टेम्परेचर वाले सब्सटेंस ने या पार्टिकल्स ने, उनका टेम्परेचर बढ़ के हो गया है टी, T2 से। तो मतलब जो एनर्जी लॉस्ट है, जो एनर्जी लॉस्ट है, energy lost by, by which, which particles, T1 वाले पार्टिकल, जो इन्होंने एनर्जी लॉस की है और इन्होंने जो एनर्जी गेन की है वो बराबर ही तो, क्योंकि मिक्स किया तो इन इधर एनर्जी ज्यादा थी, इनका एनर्जी कम थी, इनका टेम्परेचर ज्यादा, इनका टेम्परेचर कम, ज्यादा से कम की तरफ एनर्जी फ्लो कर गई और इन्होंने एनर्जी लूज कर दी और इन्होंने एनर्जी गेन कर ली। तो सब्सटेंस ए की एनर्जी जो है या टेम्परेचर जो है वो T1 से घट के टी हुआ है, और बी के सब्सटेंस जो है उनका T2 से बढ़ के टी हुआ है टेम्परेचर। तो एनर्जी लॉस कितनी की होगी बेटा, मान लेते हैं दोनों का, इसका मास है M1 और इसका भी मास है M2, इसका स्पेसिफिक हीट है S1, इसका स्पेसिफिक हीट है S2। State change नहीं हुई है, सिर्फ टेम्परेचर चेंज हुआ है। तो इसने एनर्जी लूज की होगी M1 S1 into T1 minus T, क्योंकि बेटा इसका टेम्परेचर T1 से घट के टी हुआ है, तो चेंज इन टेम्परेचर कितना हो जाएगा T1 minus T. अच्छा, ये बराबर होगा इस सब्सटेंस के पार्टिकल्स ने एनर्जी ली है और उसका टेम्परेचर बढ़ा है, कितना हो गया टी हो गया है, तो M2 S2 into T minus T two, ठीक है।
इस तरह से इसे हम लॉ ऑफ मिक्सिंग कहते हैं कि एक सब्सटेंस एनर्जी लूज करेगा, मान लो कि पहले ने लूज करी, उसका टेम्परेचर होगा घट के टी, तो आ, किसी भी सब्सटेंस से अगर आप एनर्जी ले रहे हो और उसका टेम्परेचर घट रहा है तो एनर्जी किसके बराबर होती है, एम एस डेल्टा टी के, ठीक है। तो डेल्टा टी की वैल्यू यहाँ पे क्या हो जाएगी, टी वन माइनस टी, क्योंकि टेम्परेचर पहले ज्यादा था बाद में कम हुआ, तो टी वन माइनस टी लिखेंगे हम उसे, ठीक है। और इस टेम्प इस सब्सटेंस का जो पार्टिकल्स है उनका टेम्परेचर बढ़ा है, ठीक है, बढ़ा कहां से, इसकी एनर्जी इसने ले ली तो वो बराबर कर दी। कितनी एनर्जी ली इसने भाई साहब, अगर कोई सब्सटेंस है M2 मास का और उस सब्सटेंस का टेम्परेचर बढ़ रहा है डेल्टा टी, ठीक है, तो भाई साहब सिंपल सी बात है, उसको एनर्जी की रिक्वायरमेंट होगी एम एस डेल्टा टी, तो वही तो लिखा है M two S two into final temperature minus initial. Final भी क्या, बड़ा माइनस छोटा लिखना है यहाँ पे हमेशा, बस याद रखना है। क्या लिखना है बेटा यहाँ पे, हमेशा बड़ा माइनस छोटा लिखना है। ये एनर्जी लूज की है पहले सब्सटेंस ने और इसी एनर्जी को गेन कर लिया दूसरे सब्सटेंस ने। अब इस पे न्यूमेरिकल बनते हैं बहुत सारे, ठीक है ना। चलो देखो कैलोरीमीटर है, हीट कैपेसिटी दे रखी है हंड्रेड जूल पर केल्विन, रूम टेम्परेचर पर रखा हुआ तीस डिग्री सेंटीग्रेड पे, ठीक है। एक कैलोरीमीटर है, कैलोरीमीटर एक कंडक्टिंग मटेरियल का बर्तन होता है, उसे बोला गया है कि सौ डिग्री <clears throat> उसकी हीट कैपेसिटी है हंड्रेड जूल पर केल्विन, ठीक है, और रूम टेम्परेचर पर रखा गया है, हंड्रेड ग्राम ऑफ वाटर उसमें डाला है, तो टेम्परेचर ऑफ वाटर पूछा गया है कैलोरीमीटर में, ठीक है। ये मैं आपको सवाल जो है होमवर्क में दे रहा हूं, करना कैसे ये भी बता देता हूं, ठीक है, ध्यान से सुनना बेटा। हीट कैपेसिटी जूल पर केल्विन में दे रखी है, ठीक है ना। हीट कैपेसिटी जो होती है ना, ये हीट कैपेसिटी, इसकी डेफिनेशन मैं बता देता हूं, वैसे तो ये सवाल हीट कैपेसिटी के आते नहीं है, बट फिर भी ठीक है। ये होती है एम इंटू एस के बराबर, mass into mass into mass into specific heat capacity, ये होती है heat capacity, mass into specific heat capacity. Delta T घटा दो इसमें से, डेल्टा टी गायब कर दो, गायब कर दो, ठीक है। अरे M S delta T specific heat capacity, temperature delta T बढ़ाने के लिए जो एनर्जी चाहिए वो होती थी बेटा स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी। अगर <clears throat> एक डिग्री बढ़ाना है तो एम एस, यानी कि उसे सिर्फ हम हीट कैपेसिटी कहते हैं। तो एम एस की वैल्यू हमें दी हुई है यहाँ पे, किसकी वैल्यू दी हुई है, एम एस की वैल्यू दी हुई है, ठीक है। यानी कि अगर मैं क्यू की बात करूं, क्यू इज इक्वल्स टू होता है एम एस डेल्टा टी। सुन लो ध्यान से, अगर किसी एम मास के सब्सटेंस का टेम्परेचर डेल्टा टी बढ़ाना है तो अगर मैं डेल्टा टी से डिवाइड कर दूं इस क्यू को, ठीक है, तो क्या बचेगा, एम एस बचेगा। यानी कि किसी सब्सटेंस का टेम्परेचर एक डिग्री बढ़ाना है तो जो एनर्जी दी जाएगी वो होगी हीट कैपेसिटी। तो इसकी वैल्यू दे रखी है एम एस, छोटी सी डेफिनेशन है, कोई बड़ी बात है नहीं। तो एम एस की वैल्यू आपको दे रखी है डायरेक्ट कैलोरीमीटर के लिए, इसलिए कैलोरीमीटर का मास नहीं दे रखा है, मास और स्पेसिफिक हीट का डायरेक्ट मल्टीप्लीकेशन दे रखा है हंड्रेड, और वो तीस डिग्री सेंटीग्रेड पे रखा हुआ है। बहुत बढ़िया। सौ ग्राम वाटर डाला हमने, किस पे, चालीस डिग्री सेंटीग्रेड पे, और स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी है वाटर की बयालीस सौ जूल पर किलोग्राम केल्विन। तो पूछा गया है कि टेम्परेचर ऑफ वाटर कितना होगा कैल, कैलोरीमीटर में, कि वाटर जो है उसका टेम्परेचर कितना होगा कैलोरीमीटर में। भाई जितनी एनर्जी लूज करेगा कैलोरी वाटर, उतनी <clears throat> एनर्जी जो है कैलोरीमीटर गेन कर लेगा, क्योंकि कैलोरीमीटर जो है उसका टेम्परेचर कम है, तीस डिग्री है, कैलोरीमीटर का टेम्परेचर कितना है, कम है तीस डिग्री, वाटर का सौ चालीस डिग्री है, तो वाटर से हीट निकलेगी कैलोरीमीटर में जाएगी और दोनों का फाइनल टेम्परेचर सेम हो जाएगा, सिंपल सी बात है। अरे समझ रहे हो, देखो कैलोरीमीटर जो है वो थर्टी डिग्री सेंटीग्रेड पे है, वाटर फोर्टी डिग्री सेंटीग्रेड पे, लिख देता हूं कैलोरीमीटर थर्टी डिग्री सेंटीग्रेड पे है, वाटर फोर्टी डिग्री सेंटीग्रेड पे है। तो हीट कहां से कहां जाएगी, यहां से यहां जाएगी, तो जो हीट ये लूज करेगा वही हीट ये गेन कर लेगा। मान लेता हूं फाइनल टेम्परेचर वाटर और कैलोरीमीटर का टी हो गया, इसका भी टी हो गया, इसका भी टी हो गया, तो इसका टेम्परेचर घटा है, इसका ऑब्वियस सी बात है बड़ा होगा, क्योंकि हीट यहां से यहां गई ना, तो इसका बढ़ेगा, उसका घटेगा, उसका घटेगा, इसका बढ़ेगा, तो बत्तीस तैंतीस चौंतीस जो भी होगा टेम्परेचर वो डिपेंड करेगा इक्वेशन पे। तो वाटर कितनी एनर्जी लूज करेगा, वाटर एनर्जी लूज करेगा बेटा mass of water into specific heat capacity of water, वो है बयालीस सौ। अच्छा ग्राम में दिया हुआ है ना, और वहां जूल पर किलोग्राम में दिया हुआ है, देख लो यूनिट का ध्यान रखना। तो बेटा इसको भी किलोग्राम में कन्वर्ट कर दिया हमने, अरे क्योंकि ये जूल पर किलोग्राम केल्विन में दिया हुआ है ना एसआई यूनिट में, तो मास को हमने किस में कन्वर्ट कर दिया बेटा, डायरेक्ट किलोग्राम में कन्वर्ट कर दिया। तो M S delta T, delta T कितना है बेटा, मान लो वाटर का टेम्परेचर टी हो गया है, ठीक है, कहां से, चालीस से घट के, तो फोर्टी माइनस टी लिखूंगा, पहले फोर्टी था, घटेगा तो फोर्टी माइनस टी लिख दिया। अच्छा ठीक है, ये बराबर होगा बेटा किसके बराबर होगा, ये बराबर होगा, ये यही इतना ही, ये एनर्जी लॉस की है वाटर ने, इसी एनर्जी को तो कैलोरीमीटर ने गेन किया है। तो कैलोरीमीटर के लिए एम एस की वैल्यू दे रखी है हंड्रेड डायरेक्ट, ठीक है, और डेल्टा टी हो गया इसके लिए, कैलोरी के लिए एम एस दे रखा है ना डायरेक्ट ही तो बता रहा हूं मैं, हीट कैपेसिटी एम एस दे रखा है डायरेक्ट, और टेम्परेचर बढ़ के हो गया टी, तो टी माइनस थर्टी लिख लिया, बस खत्म। सौ से सौ गया, एक जीरो से एक जीरो गया, दूसरी जीरो से दूसरी जीरो गया, <laughs> ठीक है ना। टेन को इधर मल्टीप्लाई कर दो, ten T minus T three hundred बराबर हो जाएगा forty two into forty minus forty two T, यहाँ से टी की वैल्यू निकाल लेना, इसको इधर ले आओ फिफ्टी टू टी हो जाएगा, इसको उधर ले जाओ, जो भी आएगा आपके पास में आंसर आ जाएगा, कॉमन टेम्परेचर आ जाएगा मिक्सचर का, ठीक है ना। तो ऐसे बहुत सारे सवाल हैं जो आपसे पूछे जा सकते हैं। जैसे एक छोटा सा सवाल हमें बोला गया है कि find the quantity of heat required to convert 40 gram of ice at minus twenty degree centigrade into water at twenty degree centigrade, ठीक है। अब स्पेसिफिक हीट ऑफ आइस जो होती है वो पहले लिख लेते हैं हम, वन बाई टू होती है, ठीक है ना, कैलोरी पर ग्राम <coughs> डिग्री सेंटीग्रेड में, और स्पेसिफिक हीट ऑफ जब वाटर होती है वो वन होती है, ये मैं बता चुका हूं ऑलरेडी। अच्छा वही साइकिल बनाएंगे हम लोग, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। माइनस फोर्टी ग्राम आइस है, माइनस ट्वेंटी डिग्री सेंटीग्रेड पे। तो यार वाटर में कन्वर्ट करना है तो पहले तो आइस का जो टेम्परेचर है वो जीरो करना पड़ेगा। तो आइस का टेम्परेचर जीरो करने के लिए हमें एनर्जी देनी पड़ेगी कितनी? टेम्परेचर चेंज कर रहा हूं तो स्टेट सेम ही रहेगी, स्टेट सेम ही रहेगी। यहां मुझे मिलेगी जीरो डिग्री आइस, ठीक है। मास चेंज नहीं होगा, 40 ग्राम ही रहेगा। बट यहाँ माइनस बीस डिग्री सेंटीग्रेड पे थी, पहले मुझे इसका टेम्परेचर बढ़ाना पड़ेगा, जीरो करना पड़ेगा। तो एनर्जी दूंगा कितनी? एम एस डेल्टा टी, ठीक है ना। जीरो डिग्री आइस मिल गई। अब इसे ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं हम लोग, किसमें ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं बेटा? वाटर में। तो आइस को अगर मैं एनर्जी दूंगा तो जीरो डिग्री वाटर मिलेगा मुझे, ठीक है। और ये कब मिलेगा? जब मैं आइस को एनर्जी दूंगा mass into latent heat of fusion. कितनी होती है आइस की? 80। जब हम स्टेट चेंज करते हैं तो लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन या वेपराइजेशन यूज करते हैं। जब हम टेम्परेचर चेंज करते हैं तो M S delta T use करते हैं, ठीक है। एम इंटू एल यूज करेंगे फॉर्मूला। अच्छा, अब जीरो डिग्री वाटर का टेम्परेचर बढ़ाना है तो अगेन टेम्परेचर बढ़ाना है, स्टेट वाटर की वाटर ही रखनी है, तो टेम्परेचर बढ़ाएंगे, 20 डिग्री सेंटीग्रेड हो गया वाटर का टेम्परेचर, ठीक है। कितनी एनर्जी लगेगी भाई? एम एस, वाटर की स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी 1 होती है, इंटू डेल्टा टी। तो कितनी कैलोरी एनर्जी हो गई? ये 20 हो गया, यहां लगी 400 कैलोरी, यहां लगी 3200 कैलोरी और यहां लगी है 800 कैलोरी। तो 3200, 800, 4000 और 400, 4400 कैलोरी एनर्जी रिक्वायर होगी, 4400 कैलोरी, कैलोरी एनर्जी रिक्वायर्ड होगी, ठीक है। क्लियर है? क्लियर है यहां तक की बात सभी लोगों को? ठीक है। अब हम लोग बेटा थोड़ी सी बात करने वाले हैं हीट, जिसकी हम बात कर रहे हैं कि एक पार्टिकल से दूसरे पार्टिकल में, एक बॉडी से दूसरी बॉडी में, एक सब्सटेंस से दूसरे सब्सटेंस से, एक लिक्विड से दूसरे लिक्विड में जा रही है, ये जा कैसे रही है? किस कोई मोड भी तो होगा। तो हीट के ट्रांसफर होने के तीन तरीके, कौन कौन से तीन तरीके बेटा? पहला तरीका है कंडक्शन, ठीक है। दूसरा तरीका है कन्वेक्शन और तीसरा तरीका है रेडिएशन। क्या है बेटा तीसरा तरीका? रेडिएशन है, ठीक है। तीनों को एक बार समझ लेते हैं प्यार से, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है, ठीक है। तीनों को कंपेयर ही कर लेते हैं डायरेक्ट, ठीक है। देखो बेटा, मान लो मैं एक चम्मच है, उस चम्मच को यहां पे मान लो कि कोई गैस जल रही है और मैं इस चम्मच को गैस पे ले गया इधर फ्लेम के पास में, तो पहले चम्मच का ये वाला पार्ट गर्म होगा, फिर जहां से मैंने पकड़ा हुआ ये भी गर्म हो जाएगा और मैं चम्मच मेरे से छूट जाएगी। पहले ये वाला पार्ट गर्म हुआ चम्मच का, फिर ये भी गर्म हो गया, ठीक है। मतलब यहां से यहां की तरफ हीट फ्लो करी, तभी तो यहां का टेम्परेचर पहले बढ़ेगा, फिर इधर की तरफ हीट बढ़ेगी और इसका टेम्परेचर भी बढ़ने लग जाएगा, ठीक है सर। अब जब मैंने चम्मच को गर्म किया तो चम्मच के यहां वाले पार्टिकल यहां आए क्या?
अरे अगर यहां वाले यहां आते तो जो खाने वाला पार्ट होता है चम्मच का वो सारा का सारा इधर लग जाता, चम्मच की शेप बिगड़ जाती अगर अंदर के पार्टिकल मूव करते तो। तो चम्मच के पार्टिकल जो हैं वो मूव नहीं किए, वो मूव नहीं किए, सिर्फ उन्होंने वाइब्रेशन करके अपनी एनर्जी आगे ट्रांसफर करी है। तो रेडिएशन में, कंडक्शन में क्या होता है, कंडक्शन में जब हम कंडक्शन से ट्रांसफर करते हैं तो particles do not move. Particles किसके पार्टिकल्स? मीडियम के पार्टिकल्स। ये मीडियम में ही पॉसिबल है। Medium particles do not move, particles do not move, ठीक है। फिर एनर्जी कैसे आ रही है? They transfer energy through their vibration. तो एनर्जी ट्रांसफर थ्रू वाइब्रेशन, ठीक है, यहां लिख देता हूं, energy is transferred from vibrations, ठीक है। भाई हमें पता है कि मटेरियल में बहुत सारे मॉलिक्यूल्स होते हैं, पार्टिकल्स हैं, आ, उनको जैसे जैसे एनर्जी मिलेगी तो उनके वाइब्रेशंस बढ़ने लग जाएंगे। तो पहले धीरे धीरे वाइब्रेट करते हैं, फिर वो तेज तेज वाइब्रेट करते हैं और एक दूसरे से टकराते हैं और एनर्जी को आगे तक फ्लो कराते रहते हैं, क्योंकि एनर्जी तो बेटा हाई से लो की तरफ ही जाएगी, टेम्परेचर की तरफ, है ना। तो हाई वाले पहले हिलेंगे तो लो वालों से टकराएंगे, लो वालों को एनर्जी मिलेगी, फिर वो हिलने लगेंगे, वो वाइब्रेट करने लगेंगे, फिर वो उनकी एनर्जी वो दूसरे पार्टिकल से टकराएंगे, तो ऐसे ऐसे करके एनर्जी आगे बढ़ रही है। तो कंडक्शन के लिए हमें मीडियम की जरूरत होती है। उसके अलावा मीडियम के जो पार्टिकल है वो मूव नहीं करते, वो बस वाइब्रेट करते हैं, एनर्जी वाइब्रेशंस के थ्रू आगे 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 पहुंच जाती है, ठीक है, सिंपल सी बात है। कन्वेक्शन क्या है? कन्वेक्शन में भी मीडियम की जरूरत होती है और इसमें मीडियम के पार्टिकल ही मूव करते हैं। क्या करते हैं? मीडियम के पार्टिकल ही मूव करते हैं, ठीक है। रेडिएशन में बेटा मीडियम की ही जरूरत नहीं होती है। जैसे कि मैं एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं, मान लो यहां पे आपने बोन फायर किया हुआ है, आग निकल रही है यहां से, ठीक है, आग निकल रही है। अब हो क्या रहा है बेटा, आग जो है ना उसके कुछ पार्टिकल्स हैं वो गर्म होके ऊपर जा रहे हैं, मतलब आग जो है, आग ने एयर के कुछ पार्टिकल्स है वो गर्म कर दिए और वो पार्टिकल्स गर्म होके ऊपर जा रहे हैं, ठीक है, ऊपर जा रहे हैं, गर्म होके ऊपर जा रहे हैं। आग के, आग ने जो आग जल रही है और यहाँ पे पार्टिकल्स जो है वो गर्म हो गए और वो गर्म पार्टिकल्स ऊपर की तरफ जा रहे हैं, आप यहाँ हाथ सेक रहे हो तो पार्टिकल्स जो ऊपर की तरफ जा रहे हैं आपके हाथ से टकरा रहे हैं, वो कन्वेक्शन है। क्या बोल रहा हूं मैं भाई? आग जल रही है, अब आग के आसपास एयर है, एयर के पार्टिकल गर्म होके आपके हाथों तक आ रहे हैं, आ रहे हैं ना, तो पार्टिकल गर्म होके आप तक आ रहे हैं, इसे मैं कहूंगा, क्या कहूंगा बेटा मैं इसे, इसे मैं कहूंगा कन्वेक्शन, ठीक है।
और अगर आप बहुत दूर खड़े हुए हो फिर भी आपको आग फील हो रही है, गर्मी फील हो रही है, अब यहां तक तो पार्टिकल नहीं है, इसका मतलब वो है रेडिएशन। ये एनर्जी बहुत कम पहुंचेगी आप तक इस वे में, but that particular part is called radiation. Radiation में हमें एक्चुअली में मीडियम की भी जरूरत नहीं होती। सन से जो हमारे पास आ रही है लाइट, वो रेडिएशन है, क्योंकि वो वैक्यूम से होके आ रही है तब अर्थ के एटमॉस्फेयर में घुसती है। मतलब रेडिएशन के लिए हमें मीडियम भी नहीं चाहिए। मीडियम है अच्छी बात है, नहीं है कोई बात नहीं है। अलग अलग मीडियम में भी रेडिएशन हो सकता है और बिना मीडियम के भी रेडिएशन हो सकता है। इन दोनों के लिए मीडियम की आवश्यकता होगी, क्योंकि एक में मीडियम के पार्टिकल वाइब्रेट करेंगे और एनर्जी को ट्रांसफर करेंगे, एक में पार्टिकल खुद जाएंगे एक जगह से दूसरी जगह पे एनर्जी को लेकर। रेडिएशन में अलग सीन है, मीडियम की जरूरत नहीं, इन दोनों में मीडियम रिक्वायर्ड है, नेसेसरी है। रेडिएशन में मीडियम नहीं रिक्वायर्ड। अब इनको एक एक करके हम पढ़ेंगे, बट उससे पहले मैं आपको थोड़ा बता देता हूं। कंडक्शन में heat transfer due to temperature difference होता है। ठीक है सर, बहुत बढ़िया बात बताई आपने। जो हीट ट्रांसफर होता है वो टेम्परेचर डिफरेंस के कारण होता है, इसमें डेंसिटी डिफरेंस के कारण होता है, पार्टिकल्स जा रहे हैं ना, और इसमें कोई मीडियम की ही जरूरत नहीं होती है। इसमें फ्री इलेक्ट्रॉन और vibration of motion of molecule, molecules motion करते हैं, वाइब्रेट करते हैं, मतलब मोशन नहीं करते, वाइब्रेट कर, वाइब्रेशनल मोशन करते हैं, वाइब्रेट करते हैं, एनर्जी ट्रांसफर होती है। इसमें एक्चुअल मोशन होती है पार्टिकल्स की, और इसमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के थ्रू आप तक एनर्जी पहुंचती है। सॉलिड्स में मरकरी में जो हीट ट्रांसफर होता है, इसका एग्जाम्पल है कंडक्शन का। लिक्विड और गैस में जो होता है हीट ट्रांसफर, वो कन्वेक्शन का एग्जाम्पल है, और कोई मीडियम की जरूरत नहीं होती, चाहे लिक्विड हो चाहे गैस हो चाहे सॉलिड हो, कोई मीडियम ना हो तब भी रेडिएशन तो होगा ही। स्लो प्रोसेस है, स्लो प्रोसेस ये तो स्पीड ऑफ लाइट से होगा, क्योंकि लाइट एक्चुअल में रेडिएशन है, और लाइट जो प्रोसेस फॉलो करती है, जो हीटिंग के लिए प्रोसेस लाइट फॉलो करती है, दैट इज आल्सो रेडिएशन, ठीक है। और स्ट्रेट लाइन पाथ में चलती है जस्ट लाइक लाइट, इनका कोई पाथ फिक्स नहीं होता, इरेगुलर पाथ होता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को पता होनी चाहिए, बिल्कुल सिंपल सिंपल बातें थी, एंड आई होप आप लोगों को पता चल भी गई हैं। अब हम तीनों को खुला खुला पढ़ते हैं एक एक करके। थर्मल कंडक्शन मतलब जो हमने कंडक्शन पढ़ा अभी, ठीक है, जो रिक्वायर मीडियम रिक्वायरमेंट होती है, और एक मीडियम एक पार्टिकल एक पार्टिकल वाइब्रेट करता है, दूसरा पार्टिकल उससे वाइब्रेट करता है, तीसरा पार्टिकल वाइब्रेट करता है, वाइब्रेशन के थ्रू एनर्जी एक दूसरे एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे पहुंचती है, ठीक है। अच्छा मान लो जैसे मैंने एक कोई रॉड ले रखी है, ठीक है, सुन लेना ध्यान से, मैंने ना ऐसे कोई रॉड ले रखी है, ये रही रॉड, ठीक है, ठीक है सर, ठीक है ना। अब भाई इस रॉड का एक एंड मैंने हाई टेम्परेचर पे रखा हुआ है, एक एंड मैंने लो टेम्परेचर पर रखा हुआ है। ये एंड जो है ये हाई टेम्परेचर पे है और ये वाला एंड जो है वो लो टेम्परेचर पर, और ये फिक्स है, मतलब ये टेम्परेचर रिजर्वायर है, मतलब इस एंड का टेम्परेचर चेंज नहीं हो सकता और इस एंड का भी टेम्परेचर चेंज नहीं हो सकता। इस एंड का टेम्परेचर कम है और ये ऐसी डिवाइस के साथ में इक्विलिब्रियम में जो टेम्परेचर चेंज होने ही नहीं देगा। इस एंड का टेम्परेचर इतने हाई टेम्परेचर के साथ इक्विलिब्रियम में कि टेम्परेचर इसका घटेगा नहीं और इसका बढ़ेगा नहीं इस एंड का, ठीक है। कांस्टेंट है, टी एच और टी एल चेंज नहीं हो सकते, ठीक है। ऑब्वियस सी बात है, अगर यहां टेम्परेचर हाई है और यहां लो है तो हीट फ्लो करेगी, हीट फ्लो करेगी हाई से लो की तरफ, ठीक है। मीडियम पार्टिकल्स है, उन पार्टिकल्स के वाइब्रेशन के थ्रू, मीडियम भी है हमारे पास में। अच्छा बात तो सही है सर, जो हीट फ्लो हो रही है उस हीट के फ्लो होने की जो रेट है dQ by dt, जिसे हम हीट करंट भी कहेंगे, रेट ऑफ हीट फ्लो, वो बेटा प्रोपोर्शनल होगी किसके प्रोपोर्शनल होगी? रुक जा देख बता देता हूं अभी। वो प्रोपोर्शनल होगी एरिया जितना ज्यादा है क्रॉस सेक्शन का। हीट हमेशा क्रॉस सेक्शन के परपेंडिकुलर चलेगी, तो क्रॉस सेक्शन का एरिया जितना ज्यादा है, मतलब हीट जो है क्रॉस सेक्शन के परपेंडिकुलर चलेगी, हमेशा याद रखना। और जिन दो पार्ट के बीच में जा रही है उन दो पार्ट का टेम्परेचर का डिफरेंस कितना है और दूरी कितनी है। टेम्परेचर का डिफरेंस ज्यादा होगा तो हीट तेजी से फ्लो करेगी और दूरी ज्यादा होगी तो हीट कम फ्लो करेगी, इसे कहते हैं टेम्परेचर ग्रेडियंट। अच्छा, तो dQ by dt जो है बेटा वो अपने पास में आएगा minus K A D T by D x. एक हमारे पास में कांस्टेंट आ गया माइनस के। अच्छा माइनस क्यों आया? क्योंकि dt by dx जो है ना वो हमेशा नेगेटिव होगा और नेगेटिव टर्म को पॉजिटिव करने के लिए मैंने माइनस साइन मल्टीप्लाई कर दिया। के क्या है? Thermal conductivity, coefficient of thermal conductivity, thermal conductivity का कंडक्टिविटी, थर्मल कंडक्टिविटी का कोफिशिएंट है। ये क्या है? क्रॉस सेक्शन एरिया जिसके परपेंडिकुलर हीट जा रही है। dt by dx क्या है? dt by dx क्या है? अच्छा dx है dt नहीं है। dt by dx क्या है? यह है temperature gradient. dt by dx क्या है? टेम्परेचर ग्रेडियंट है, ठीक है ना। क्या है बेटा? टेम्परेचर ग्रेडियंट, मतलब पर यूनिट लेंथ में टेम्परेचर का डिफरेंस कितना है, मतलब पर यूनिट लेंथ में टेम्परेचर का डिफरेंस कितना है। dQ by dt क्या है? Rate of heat transfer, rate of heat transfer, जिसे हम हीट करंट भी कहेंगे, ठीक है। अब देखो होता क्या है, ये जो इक्वेशन है ना स्टेट में नहीं होती, इनिशियली नहीं होती है, ये इक्विलिब्रियम स्टेडी स्टेट बोलते हैं इसे। ये इक्वेशन कब लागू होती है? स्टेडी स्टेट पे। क्यों स्टेडी स्टेट पे लागू होती है? जैसे मान के चलो कि ना इनिशियली ये लो टेम्परेचर पे हाई टेम्परेचर पे, यहां से हीट जाना चालू हुई, मान लो यहां पे हीट घुसी कुछ Q1, ठीक है, और इतने पार्ट से, ये पार्ट है, ठीक है, इसकी पार्ट के बीच का टेम्परेचर का डिफरेंस मान रहा हूं मैं dt है, मतलब यहां का और यहां का टेम्परेचर डिफरेंस है dt, और ये लेंथ मैं मान रहा हूं dx है, ठीक है। तो यहां से जो हीट निकलेगी ना वो Q1 नहीं निकलेगी, वो Q2 निकलेगी, और Q2 जो है Q1 से कम होगी। क्यों? क्योंकि इनिशियली इस पार्ट का टेम्परेचर बढ़ाने में भी तो हीट का लॉस हुआ होगा। ऐसा थोड़ी ना कि हीट यहां से यहां जा रही तो इस पार्ट का टेम्परेचर ही नहीं बढ़ रहा है, बढ़ रहा है भाई, हीट तो जा रही है, बट जो जिस जिस पोर्शन से हीट निकल के जा रही है ना उस पोर्शन का टेम्परेचर जो है वो भी बढ़ रहा है, वो भी चेंज हो रहा है, बढ़ रहा है कंटिन्यूअसली। तो जो हीट यहां जा रही है और जो हीट बाहर निकल रही है इस छोटे से डीटी, डीटी, टेम्परेचर डिफरेंस वाले पोर्शन से, उस पोर्शन में, उस पोर्शन का टेम्परेचर बढ़ाने में कुछ हीट का लॉस हो रहा है। तो ये वाली कहानी पता कब लागू होती है? थोड़ी देर बाद क्या होगा भाई, थोड़ी देर बाद हीट जाती रहेगी, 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 हर एक पोर्शन का टेम्परेचर का डिफरेंस कांस्टेंट हो जाएगा। टेम्परेचर नहीं, टेम्परेचर का डिफरेंस कांस्टेंट हो जाएगा। जब वो टेम्परेचर का डिफरेंस कांस्टेंट हो गया ना, उस टाइम के बाद में हम ये लगा लेंगे। ग्यारहवीं क्लास के लिए इतना बहुत है, कितना बहुत है कि भाई साहब जो काम हो रहा है ना, जितना भी प्रोसेस हो रहा है अपना, जितना भी कंडक्शन होगा, वो सारा स्टीडी स्टेट पे मानेंगे हम। किस पे मानेंगे? स्टीडी स्टेट पे, ठीक है। तो मैंने तो बस आपको सिर्फ और सिर्फ इतनी बात बतानी कि इनिशियली जैसे हम रॉड को फिट करते हैं एक हाई और एक लो टेम्परेचर पे, तो हीट जब जाती है तो रॉड का भी टेम्परेचर बढ़ता है, तो उस पूरे फॉर्म में एनर्जी लॉस होती है। लेकिन थोड़ी देर बाद जब हर एक एडजेसेंट पोर्शन का टेम्परेचर का डिफरेंस कांस्टेंट हो जाए, टेम्परेचर कांस्टेंट नहीं होगा, टेम्परेचर कांस्टेंट हो गया तो हीट का ट्रांसफर ही नहीं होगा, टेम्परेचर का डिफरेंस कांस्टेंट हो जाएगा। मतलब यहां पे जो टेम्परेचर का डिफरेंस है ना dt, तो यहां पे आएगा dt, यहां पे आएगा dt, यहां पे आएगा dt। टेम्परेचर अलग अलग रहेगा बट डिफरेंस कांस्टेंट रहेगा, ठीक है। क्लियर है सभी लोगों को? सिंपल सी बात है। हमें तो सिर्फ और सिर्फ किसके बारे में बात करनी है बेटा, हमें तो सिर्फ और सिर्फ बात करनी है अपने <clears throat> किसके बारे में बात करनी है, हमें सिर्फ और सिर्फ बात करनी है बेटा स्टीडी स्टेट के बारे में। ये फॉर्मूला तब लागू रहेगा, ठीक है ना। चलो एनीवेज, ये थर्मल कंडक्शन हो गया। जैसे मान लो फॉर एग्जांपल, मतलब सारी बातें मैंने बता ही दी आप लोगों को कंडक्शन के बारे में <clears throat> कि जैसे मान लो फॉर एग्जांपल आप लोगों को बोला जाए कि चलो एग्जांपल ही कर लेते हैं, ये वाला एग्जांपल एक तो मुझे देना है आप लोगों को, ठीक है ना।
ध्यान से देखना, फिर थोड़ी सी थ्योरी और बताऊंगा इसकी, खत्म है कंडक्शन कि ना। <clears throat> के की वैल्यू दे रखी है दो वाट पर डिग्री सेंटीग्रेड मीटर, ठीक है। एरिया दे रखा है इसका क्रॉस सेक्शन का zero point five metre square, hundred degree centigrade इधर टेम्परेचर है, इधर जीरो डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर, इसको एडियाबैटिक वॉल से कवर किया हुआ है कि सराउंडिंग में हीट का लॉस ना हो। दस मीटर की ये रॉड है, आपको क्या बताना है? आपको ये बताना है कि हीट करंट कितनी है और temperature at any distance x कितना है। मतलब आपको ये बताना है कि यहां से अगर x दूरी पे आपसे टेम्परेचर पूछा जाए, मतलब इस पोर्शन पे आपसे टेम्परेचर पूछा जाए तो कितना होगा। तो हम कहेंगे सर मान लेते हैं T है यहां पे टेम्परेचर, कितना है T है यहां पे टेम्परेचर, मान लिया हमने, ठीक है ना। अगर ये डिस्टेंस टेन मीटर है तो ये डिस्टेंस कितनी बन गई, टेन माइनस एक्स बन गई, ये एक्स है तो ये टेन माइनस एक्स है। अच्छा, अब एक चीज तो फिक्स है, क्या फिक्स है कि भाई यहां से जो हीट करंट यानी कि जो हीट एंटर हुई है वो हीट बेटा वो वो हीट का ट्रांसफर का जो रेट है वो कांस्टेंट है। देखो देखो स्टीडी स्टेट में तो कांस्टेंट ही रहेगा, मतलब जितनी हीट यहां से घुसी है भाई वही तो हीट यहां आ रही होगी। सिंपल सी बात है भाई, जितनी हीट यहां एंटर करी है, जितनी हीट यहां से घुसी है, जितनी एनर्जी यहां से घुसी है वही एनर्जी यहां पे पहुंच रही होगी, है ना। मतलब रेट ऑफ हीट ट्रांसफर जो है वो कांस्टेंट होता है। कब कांस्टेंट होता है? जब स्टीडी स्टेट आ जाती है, ठीक है। तो हम कहते हैं कि जो रेट ऑफ हीट ट्रांसफर इस एंड और इस एंड के बीच में, वही इस एंड और इस एंड के बीच में होगा रेट ऑफ हीट ट्रांसफर, है ना। तो इस एंड और इस एंड के बीच में कितना होगा रेट ऑफ हीट ट्रांसफर भाई साहब के, अच्छा पहले तो D Q by D T निकाल लेते हैं हीट करंट, पहले तो D Q by D T निकाल लेते हैं, वो होगा बेटा minus K A D T by D X, ठीक है। अच्छा <clears throat> सुनना ध्यान से, D Q by D T की वैल्यू निकालनी है हमें, यह आ जाएगी माइनस के ए, ठीक है, D T by D X. D T by D X का मतलब क्या है कि कोई भी दो पॉइंट, क्योंकि बेटा ये तो कांस्टेंट है, स्टीडी स्टेट में D T by D X constant हो जाता है। अभी तो बताया कि टेम्परेचर का डिफरेंस सेम होता है एडजेसेंट पार्ट में, डिफरेंस टेम्परेचर सेम नहीं होगा, ये ये, ये सेम होता है D T by D X, ठीक है। तो D T by D X अगर मुझे लिखना है तो मैं लिख सकता हूं कि मान लो मेरे को ये पता है इस पॉइंट का टेम्परेचर हंड्रेड है, इसका है जीरो, तो डी टी मतलब कोई भी <clears throat> कोई भी पार्ट हो, कोई भी पार्ट हो, उसकी लेंथ अगर पता है, उसके अक्रॉस टेम्परेचर डिफरेंस पता है तो लिख सकते हो। dt हो गया अपने पास में हंड्रेड माइनस जीरो, और ये कितनी दूरी में है, ये है बेटा दस मीटर में, तो ये आ गया अपने पास में dt by D x की वैल्यू दस यूनिट ठीक है, वहाँ रख अपने आप ही आ जाएगी, रखनी नहीं है, ठीक है ना। डिग्री सेंटीग्रेड पर मीटर आएगा वैसे तो, ठीक, क्लियर है। अरे इन दोनों पॉइंट का टेम्परेचर डिफरेंस कितना है, 100 डिग्री। कितनी लेंथ में है, 10 मीटर लेंथ में, तो 100 बाई 10 कर दिया, 10 मीटर आ गया, तो यहाँ पे 10 लिख दिया। ये तो आ गया हमारे पास हीट करंट। अब हमें क्या पूछा हुआ है, हमें पूछा हुआ है कि इस पॉइंट का टेम्परेचर बता दो। तो हमें तो पता है कि इधर से जितनी हीट घुस रही है इस पॉइंट में उतनी इधर से बाहर निकल रही है। मतलब अगर इस रॉड के लिए मैं D Q by D T लिखूं और इस पार्ट ऑफ रॉड के लिए D Q by D T लिखूं तो वो कांस्टेंट होना चाहिए। तो मैं करने भी वाला हूं वही, तो मैं लिखता हूं भाई साहब के ए, ठीक है, D T by D X, इसका टेम्परेचर 100, इसका टेम्परेचर है टी, अपॉन कितनी लेंथ में बेटा, एक्स लेंथ में, ये बराबर होगा, इधर का टेम्परेचर कितना है माइनस के ए, इधर का टेम्परेचर कितना है टी, माइनस इधर का कितना है zero upon ten minus x. K A minus से के ए माइनस कट गया, यहाँ से अपने पास में एक्स और टी में एक रिलेशन आ जाएगा, ठीक है ना। तो ये आ गया T X is equals to one thousand minus hundred x, ठीक है ना, minus ten T plus T X. T और एक्स में एक रिलेशन आ गया। तो क्या पूछा हुआ है, एक्स दूरी पे टेम्परेचर पूछा हुआ है, तो बस आपको निकल जाएगा यहाँ से एक्स दूरी पे टेम्परेचर, ठीक है ना। ये हंड्रेड एक्स है, ये टी एक्स है और ये टी एक्स है, कैंसिल आउट हो गई टी एक्स और टी एक्स। तो अपने पास में आ गया बेटा hundred x minus one thousand divided by ten, ये आ गया टी। किसी भी एक्स दूरी पे टेम्परेचर, एक्स की वैल्यू डालते जाओ, आपके पास टी की वैल्यू आती रहेगी, टेम्परेचर की वैल्यू आती रहेगी। एक्स की वैल्यू डालते जाओ, टेम्परेचर की वैल्यू आती रहेगी, ठीक है। अब देखो एक छोटी सी चीज है वो समझा देता हूं आप लोगों को। जब भी बेटा <coughs> स्टेडी स्टेट की मैं बात कर रहा हूं, किसकी बात कर रहा हूं मैं, स्टेडी स्टेट की। ये टेम्परेचर है हाई, ये टेम्परेचर है लो, ठीक है। ये डिस्टेंस है मान लो एल, ठीक है। किसकी बात कर रहा हूं मैं, स्टेडी स्टेट की। मतलब वो कहानी कंसीडर नहीं कर रहा कि पहले हीट जाने लग रही है और गर्म करने लग रही है आसपास के मटेरियल को, नहीं, स्टेडी स्टेट पे बात कर रहा हूं मैं। मतलब सारा काम हो चुका है, पूरा सिस्टम गर्म हो चुका है। मैंने कहा कि यहां से हीट एंटर करी मान लो कुछ क्यू, ठीक है, और उसकी रेट जो है वो है मान लेता हूं मैं D Q by D T, मतलब कुछ एनर्जी जा रही है यहां पे पांच जूल एक सेकंड में, ठीक है। तो बेटा इस पार्ट से भी एनर्जी पांच जूल ही गुजरेगी एक सेकंड में, किसी भी एक पार्ट से पांच जूल एनर्जी ही गुजरेगी एक सेकंड में। अगर पांच जूल घुस गई ना तो पांच जूल एनर्जी ही क्या होगी बेटा, एक एक सेकंड में ट्रांसफर होगी, ठीक है। अब यहां का टेम्परेचर कुछ और होगा, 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 लेकिन हर एडजेसेंट पार्ट का इक्वल लेंथ में टेम्परेचर का डिफरेंस कांस्टेंट रहेगा।
टेम्परेचर का डिफरेंस कांस्टेंट रहेगा, मतलब dt बाई dx, हर एक dx लेंथ में जो टेम्परेचर में चेंज आ रहा है ना, dt dt dt, वो हर एक dx लेंथ में टेम्परेचर का जो डिफरेंस है dt dt dt, वो कांस्टेंट रहेगा for any part of the rod, for any part of the rod. हर एक पर्टिकुलर पार्ट के लिए जो टेम्परेचर है उसका डिफरेंस हर एक यूनिट लेंथ में वो क्या रहेगा बेटा, कांस्टेंट रहेगा। स्टीडी स्टेट की बात कर रहा हूं मैं। हर पार्ट का कोई पूछे यहां का टेम्परेचर कितना है तो यहां का ज्यादा होगा और इससे आगे टेम्परेचर कम होता जाएगा। हर एक पार्ट का टेम्परेचर कम होगा, यहां का कम होगा, यहां का कम होगा, यहां का कम होगा, यहां का कम होगा, हर एक पॉइंट का टेम्परेचर कम होगा, बट पर यूनिट लेंथ में जो टेम्परेचर का डिफरेंस है वो कांस्टेंट रहेगा। टेम्परेचर सेम नहीं है, टेम्परेचर का डिफरेंस कांस्टेंट है। टेम्परेचर तो अलग अलग है, टेम्परेचर का डिफरेंस कांस्टेंट है, ये है बस सिंपल सी बात, ठीक है ना। चलिए तो एनीवे ये क्वेश्चन है छोटा सा, इसको आप लोग एक बार होमवर्क में ट्राई कर लेना। वैसे कोई बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट सवाल है नहीं है, but you guys can try and answer आप लोगों को कमेंट सेक्शन में बता देना, ठीक है ना। ये सवाल हमने कर ही लिया है, ठीक है, क्लियर है। अब बेटा कन्वेंशन हमारे सिलेबस में है नहीं, बट थर्मल रेडिएशन एक इंपॉर्टेंट पार्ट है इस चैप्टर का। रेडिएशन क्या होता है इसकी चर्चा हम लोगों को करनी है। सबसे पहले ना ये जो लिखा हुआ है इसे नोट कर लो आप लोग ढंग से। नोट कर लिया सभी ने? चलो देखो भाई क्या कह रहा है ये, ध्यान से समझना अब इस चीज को कि process of transfer of heat from one place to another place without heating the intervening medium. Medium को बिना हीट किए हुए एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे हीट का ट्रांसफर होना क्या कहलाता है, रेडिएशन कहलाता है, ठीक है। When a body is heated and placed in vacuum it loses heat even when there is no medium. सुनना ध्यान से क्या कह रहा है ये कि आपने किसी बॉडी को वैक्यूम में रख दिया, वहां भी बॉडी हीट लूज कर सकती है, जबकि आसपास में कोई सराउंडिंग नहीं है, किसी सराउंडिंग के पार्टिकल को नहीं दे रही है, फिर भी हीट लूज हो सकती है। क्यों हो सकती है? क्योंकि radiation works that way. Heat cannot go out from the body by the process of conduction or convection, since both of these process require the presence of a medium between the source and surrounding object, ठीक है। और बेटा <clears throat> ये जो प्रोसेस आपको समझाया मैंने, इसी प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, रेडिएशन कहते हैं, ठीक है। इसको बहुत अच्छे से समझने के लिए हमें छोटी-छोटी चीजों पे जाना पड़ेगा, और वो छोटी-छोटी चीजों में सबसे पहली चीज है प्रीवोस्ट थ्योरी ऑफ एक्सचेंज। ये क्या कहती है, थ्योरी बाद में बताऊंगा मैं, पहले आप ऐसे मानो, इसका मतलब यह है प्रीवोस्ट थ्योरी ऑफ एक्सचेंज का कि एवरी सिंगल बॉडी वो हीट रेडिएट भी करती है और वो हीट एक्सेप्ट भी करती है सराउंडिंग से, जब हम किसी सराउंडिंग में उसे प्लेस कर देते हैं, at every temperature above zero kelvin. क्या कहा मैंने कि all body emit radiation, all bodies emit radiation, ठीक है, at all temperatures. सभी टेम्परेचर पे बॉडी क्या करेगी बेटा? सभी टेम्परेचर पे बॉडी हीट जो है अपने अंदर से वो रेडिएट करेगी। जैसे टेम्परेचर मेरा 40 डिग्री है तो मैं अभी कुछ हीट रेडिएट कर रहा हूं, लेकिन अगर मेरा टेम्परेचर बढ़ जाएगा तो मेरा हीट जो रेडिएट हो रही है वो भी बढ़ जाएगी, ठीक है। तो भाई साहब सभी बॉडी, सभी बॉडी क्या करती हैं? हीट रेडिएट करती हैं, मतलब अपने अंदर से हीट रेडिएट करती हैं। किस टेम्परेचर पे? सभी टेम्परेचर पे, अबव जीरो केल्विन, जीरो केल्विन से ऊपर टेम्परेचर पे, ठीक है। जैसे कि आपने देखा होगा कि <clears throat> अगर हम रॉड लें, उसको बहुत गर्म कर दें, बहुत गर्म कर दें और चारों तरफ पूरा अंधेरा कर दें। वैसे अगर हमने अंधेरा किया हुआ है, बिल्कुल डार्क है, मून भी नहीं निकला हुआ है, कमरा बिल्कुल बंद है, तो बेटा हमें कुछ भी दिखाई नहीं देगा। लेकिन अगर एक हॉट रेड रॉड को मैं रख दूं, एक आयरन रॉड दूं, उसे बहुत ज्यादा गर्म कर दूं, बहुत ज्यादा, तो वो रॉड आपको नजर आ जाएगी। क्यों नजर आ जाएगी? क्योंकि वो अपने खुद के एनर्जी से, खुद के टेम्परेचर की वजह से हीट रेडिएट कर रही है और वो रेडिएशन आपकी आंखों पे पड़ रही है, इसलिए आपको वो दिखाई दे रही है। इवन आपको उसकी हीट फील भी हो जाएगी। तो सभी बॉडी जो क्या करती हैं, वो हीट रेडिएट करती हैं, ठीक है। सभी bodies emit radiation at all temperature, ठीक है ना, क्लियर है। अमाउंट जो होता है हीट का वो किस पे डिपेंड करेगा बेटा? टेम्परेचर एंड मटेरियल पे। Amount of red heat radiation, amount, कितना अमाउंट रेडिएट कर रही है कोई भी बॉडी, वो डिपेंड करेगा टेम्परेचर एंड मटेरियल पे। टेम्परेचर पे तो ऑब्वियसली डिपेंड करता ही है, एंड मटेरियल पे, ठीक है। तो ये नोट करो फटाफट कि कोई भी बॉडी अगर हीट रिलीज कर रही है तो कितनी हीट रिलीज करेगी, उसका अमाउंट किस पे डिपेंड करेगा? टेम्परेचर पे एंड उसके मटेरियल पे, ठीक है ना। अब क्योंकि सारी बॉडीज हीट रेडिएट करती हैं सभी टेम्परेचर पे, तो एक्सेप्ट भी करती हैं, यानी कि एब्जॉर्ब भी करती हैं। यही प्रीवोस्ट थ्योरी ऑफ एक्सचेंज यही है जो मैं लिखवा रहा हूं। All bodies absorb radiation at all temperature above zero kelvin, ठीक है। जीरो केल्विन से ऊपर सभी बॉडी रेडिएशंस को एब्जॉर्ब भी करती हैं, ठीक है। अगर सुनना ध्यान से, मान लो कोई एक बॉडी है, ठीक है, इसकी कुछ डायमेंशंस है, ठीक है, ये बॉडी पे हीट आ रही है, ठीक है ना, जो हीट आ रही है, रेडिएशन जो गिर रही है, यानी कि जो एनर्जी आ रही है इस पे, वो है क्यू I, heat incident, ठीक है। क्या कह रहे हैं बेटा? हीट इंसिडेंट, ठीक है ना, क्लियर है। अच्छा, अब <laughs> ध्यान से सुनना, ये हीट को एक्सेप्ट भी करेगी और साइमल्टेनियसली खुद भी रेडिएट भी करेगी, ठीक है। या ऐसे मान लेते हैं अपन लोग कि इसने एक्सेप्ट जो की है हीट, हीट जो इसने एब्जॉर्ब की है, हीट जो इसने, इस पे कुछ हीट पड़ी, उसमें से इसने कुछ हीट एब्जॉर्ब कर ली, उसे मैं कह रहा हूं क्यू ए, हीट एब्जॉर्ब। और कुछ हीट है जो ये क्या कर रही है, रेडिएट कर रही है, क्योंकि हर टेम्परेचर पे बॉडी रेडिएट भी करेगी, एक्सेप्ट भी करेगी, एब्जॉर्ब भी करेगी। हर बॉडी, मतलब मैं भी, मैं भी हर एक टेम्परेचर पे, सर्दी गर्मी बरसात कोई भी टेम्परेचर हो, हर टाइम मेरे में से रेडिएशन निकल भी रहे हैं और मैं रेडिएशन एक्सेप्ट भी कर रहा हूं, यानी कि मेरे पे एनर्जी आ भी रही है और मैं एनर्जी छोड़ भी रहा हूं। अब अगर हीट रेडिएट जो हो रही है वो ज्यादा है एब्जॉर्ब हीट से, तो बॉडी का टेम्परेचर ऑब्वियस सी बात है कम होगा। अगर हीट रेडिएट जो कर रही है बॉडी, मतलब एनर्जी छोड़ तो ज्यादा रही है, कम एक्सेप्ट कम कर रही है, तो टेम्परेचर घटेगा। अगर रेडिएट कम कर रही है और एब्जॉर्ब ज्यादा कर रही है, बॉडी पर डिपेंड करेगा, ये बॉडी टू बॉडी डिपेंड करेगा कि बॉडी क्या ज्यादा करेगी, ये बॉडी पे ही डिपेंड करेगा। अगर मैं ले ज्यादा रहा हूं क्या एनर्जी और छोड़ कम रहा हूं, तो मेरा टेम्परेचर बढ़ेगा, तो टेम्परेचर इंक्रीजेस, तो बॉडी का टेम्परेचर इंक्रीज करेगा, ठीक है। अगर दोनों ही बराबर हैं तो टेम्परेचर कांस्टेंट। भाई मैं जितनी एनर्जी ले रहा हूं उतनी एनर्जी छोड़ रहा हूं, तो मेरा टेम्परेचर बढ़ाने के लिए कोई रीजन थोड़े ना है। टेम्परेचर कब बढ़ेगा? जब एनर्जी आपको ज्यादा मिल रही हो और आप छोड़ कम रहे हो। टेम्परेचर कब घट जाएगा आपका? जब आप एनर्जी छोड़ ज्यादा रहे हो और ले कम रहे हो, और जितनी ले रहे हो एनर्जी उतनी ही दे रहे रहे हो, तो भाई टेम्परेचर, आपके मॉलिक्यूल का टेम्परेचर बढ़ाने के लिए कोई रीजन नहीं बचा, तो आपका टेम्परेचर ऐसी हालत में कांस्टेंट रहेगा। अब ये जो कहानी है ना, ये वही है, मतलब this is this is only, मतलब ये सेम चीज है जो मैंने आप लोगों को लिखवाई है, एग्जैक्टली सेम चीज, ठीक है ना। प्रीवोस्ट थ्योरी ऑफ एक्सचेंज है ना, यही मैंने यहां पे लिखवाया बिल्कुल, कि सभी बॉडी सभी टेम्परेचर पे क्या करती हैं, रेडिएशन एमिट करती हैं और एक्सेप्ट भी करती हैं, एब्जॉर्ब भी करती हैं। और अगर एब्जॉर्ब किया है और रेडिएट किया है, एब्जॉर्ब ज्यादा किया है रेडिएट कम किया है, तो आपका टेम्परेचर बढ़ेगा। रेडिएट ज्यादा किया है एब्जॉर्ब कम किया है, तो टेम्परेचर घटेगा, और दोनों बराबर है तो टेम्परेचर कांस्टेंट रहेगा, ठीक है ना। क्लियर सभी लोगों को? चलो अब देखो ये छोटी सी चीज है, एब्जॉर्प्शन, रिफ्लेक्शन एंड इमिशन, ये क्या होता है समझना ध्यान से। बेटा मान लो कोई सरफेस है, इस सरफेस पे कोई एनर्जी आ रही है, ठीक है ना, क्या आ रही है, कोई एनर्जी आ रही है, लेट से क्यू आई। कितनी एनर्जी आ रही है? क्यू आई एनर्जी आ रही है, incident energy per unit time में, हर सेकंड में क्यू आई ना, क्यू आई मैग्नीट्यूड की एनर्जी इस पे गिर रही है, ठीक है। अब इस क्यू आई एनर्जी में से ना सुनना, ये बॉडी कुछ तो एब्जॉर्ब कर लेती है, उसे हम कह रहे हैं क्यू है एनर्जी एब्जॉर्ब्ड। क्योंकि सरफेस थोड़ी शाइनी है तो ये रिफ्लेक्ट भी करेगी, हर सरफेस करती है, तो रिफ्लेक्ट जो इसने कर दी उसे कह रहे हैं हम लोग क्यू आर। बेटा ये रिफ्लेक्ट और रेडिएटेड अलग अलग चीजें। रिफ्लेक्ट का मतलब है एनर्जी पड़ेगी तो रिफ्लेक्ट होगी, रेडिएटेड का मतलब है मेरे खुद के टेम्परेचर की वजह से मैं एनर्जी रेडिएट कर रहा हूं। These two are different thing. Reflect का मतलब एनर्जी पड़ी मेरे ऊपर तो रिफ्लेक्ट हुई है ना, तो कहीं और से एनर्जी आके रिफ्लेक्ट हुई है। रेडिएट का मतलब होता है मेरे खुद के टेम्परेचर की वजह से, मेरी सरफेस की प्रॉपर्टी की वजह से मैं टेम्परेचर, किसी भी टेम्परेचर पे एनर्जी बाहर फेंकता जा रहा हूं, मेरे ऊपर गिर नहीं रही एनर्जी, नहीं गिरेगी ना तब भी मैं फेंकता रहूंगा एनर्जी। रिफ्लेक्ट तब होगी जब पहले आएगी एनर्जी फिर जाएगी। रेडिएट तब होगी मेरा खुद का टेम्परेचर है तो निकल रही है मेरे से एनर्जी, रेडिएट हो रही है, ठीक है ना, क्लियर है। तो ये एनर्जी क्या होगी बेटा <clears throat> अपनी Q R, Q R energy क्या हो गई बेटा अपनी, क्यू आर एनर्जी हो गई अपनी <coughs> रेडिएटेड एनर्जी, ठीक है, सॉरी रिफ्लेक्टेड एनर्जी, ठीक है ना, क्लियर है सभी लोगों को। और एक एनर्जी होगी जो ट्रांसमिट हो जाएगी, एक एनर्जी होगी जो ट्रांसमिट हो जाएगी, ठीक है ना, एक एनर्जी होगी जो मतलब जो आगे चली जाएगी, मतलब इस बॉडी के एक पार्ट से दूसरे पार्ट पे चली जाएगी। एब्जॉर्ब जो है वो तो आते के साथ खत्म हो जाएगी, तो इस एब्जॉर्ब को तो मैं ऐसे दिखा देता हूं, एब्जॉर्ब एनर्जी जो होगी वो आई और खत्म, ठीक है। ये ट्रांसमिटेड एनर्जी है तो इसको मैं बोल देता हूं क्यू टी, ठीक है, क्यू टी, क्या बात है, यहां भी क्यू टी नजर आ गई तुम्हें, ठीक है। तो जो एनर्जी आ रही है क्यू आई, ठीक है ना, उस एनर्जी को ही तीन तरह से यूज किया जा रहा है, उस एनर्जी को ही, इंसिडेंट एनर्जी को ही तीन तरह से यूज किया जा रहा है। वही एनर्जी कुछ तो एब्जॉर्ब हो रही है, कुछ ट्रांसमिट हो रही है और कुछ रिफ्लेक्ट होके वापस उसी मीडियम में जा रही है, ठीक है ना। क्लियर है बेटा सभी लोगों को, यहां तक कि कोई दिक्कत तो नहीं? बिल्कुल एकदम। एनर्जी आई, उसके तीन काम हुए, कुछ मैंने एब्जॉर्ब कर ली, एब्जॉर्ब खत्म, कुछ मेरे में से ट्रांसमिट हो गए एक पार्ट से दूसरे पार्ट में, कुछ पढ़ के वापस रिफ्लेक्ट हो गए, उसका मैं कोई यूज नहीं कर पाया, है ना। अब मैं इस इक्वेशन को क्यू आई से, जो इंसिडेंट एनर्जी है उसी से ही डिवाइड कर रहा हूं। क्या कर रहा हूं, उसी से डिवाइड कर रहा हूं। यहां आ जाएगा वन, यहां आ जाएगा Q A upon Q I, इसको मैं बोल देता हूं स्मॉल ए, ठीक है ना, क्या बोल देता हूं, स्मॉल ए, इसको मैं बोल देता हूं स्मॉल टी, इसको मैं बोल देता हूं small R, A T R, ठीक है। इनका सम वन है। ए क्या है, एब्जॉर्प्टिव पावर। एब्जॉर्प्टिव पावर का मतलब क्या है, कितनी एनर्जी आप पे इंसिडेंट हुई, उसका कितना पार्ट आपने एब्जॉर्ब किया है। यह है ट्रांसमिसिव पावर, यह है रिफ्लेक्टिव पावर, यह है एब्जॉर्प्टिव पावर, ठीक है। चलो मैं लिख के बता देता हूं। ए का मतलब क्या है, टी का मतलब क्या है। ए है कितनी एनर्जी आपने एब्जॉर्ब करी डिवाइडेड बाय टोटल एनर्जी कितनी थी, इसे कहते हैं एब्जॉर्प्टिव पावर, ठीक है, कि आप कितनी एनर्जी एब्जॉर्ब कर पा रहे हो। आर का मतलब है कितनी एनर्जी रिफ्लेक्ट करी, टोटल एनर्जी कितनी आई। रिफ्लेक्टिव पावर सरफेस की प्रॉपर्टी है भाई, ठीक है ना। टी जो है वो है कितनी एनर्जी ट्रांसमिट हुई डिवाइडेड बाय टोटल एनर्जी कितनी गिरी, तो ये है अपने पास में ट्रांसमिसिव पावर, ठीक है। बहुत बढ़िया सर, समझ में आ गया, कोई दिक्कत ही नहीं है। ये तीनों टर्म्स आप लोगों को अच्छे से याद होनी चाहिए और अच्छे से समझ में आनी चाहिए, कोई दिक्कत वाली बात होनी नहीं चाहिए, ठीक है ना। अब देखो ध्यान से, हमें चर्चा करनी है एक ब्लैक बॉडी की, लेकिन ब्लैक बॉडी से पहले हम एक छोटी सी चर्चा करना चाहते हैं आपके साथ में, और वो चर्चा इस पॉइंट पे है कि हर बॉडी हर एक टाइम पे रेडिएशन इमिट कर रही है, हर बॉडी हर एक टाइम पे रेडिएशन इमिट कर रही है, तो हर एक टाइम पे जो रेडिएशन इमिट हो रहा है हर सेकंड में पर यूनिट एरिया से, उसे कहते हैं इमिसिव पावर। इमिसिव पावर क्या होती है बेटा, इसे हम ई से दिखाएंगे, और ये होती है energy per unit area per unit time जो इमिट हो रही है हर एक सेकंड में बॉडी रेडिएट कर रही है, तो यूनिट एरिया से एक सेकंड में जो एनर्जी रेडिएट हो रही है, निकल रही है बाहर, है ना, उस एनर्जी को कहते हैं इमिसिव पावर। उस एनर्जी को क्या कहते हैं, इमिसिव पावर। इस टर्म की बार बार बात होगी, ठीक है। ब्लैक बॉडी बेटा एक ऐसी बॉडी होती है जिसपे जो भी गिरे उसको पूरे को एब्जॉर्ब कर ले, जितना भी रेडिएशन इस पे गिरेगा उस रेडिएशन को ये एब्जॉर्ब कर लेगी। लेट से हम एक ब्लैक बॉडी कंसीडर कर रहे हैं, ठीक है, ये ब्लैक बॉडी जो है <coughs> इस पे कोई रेडिएशन गिरी, लेट से क्यू आई, ये रेडिएशन है, इंसिडेंट रेडिएशन, ठीक है, इंसिडेंट रेडिएशन है ये, एक सेकंड में इंसिडेंट रेडिएशन कितनी है, क्यू आई, ठीक है। Let Q I be radiation incident on black body in one second, ठीक है, एक सेकंड में ब्लैक बॉडी पे क्यूआई रेडिएशन आई, तो ब्लैक बॉडी तब ब्लैक बॉडी कहलाएगी जब radiation absorbed by black body in one second, कि जितनी भी एनर्जी इस पे गिरे उसको पूरी की पूरी को ये क्या कर ले बेटा, एब्जॉर्ब कर ले। मतलब कि ये रिफ्लेक्ट नहीं करेगी तो इसके लिए रिफ्लेक्टिव पावर भी जीरो है। ये ट्रांसमिशन भी नहीं करेगी तो इसके लिए ट्रांसमिशन पावर भी जीरो है। ये सिर्फ और सिर्फ क्या करेगी बेटा, ये सिर्फ और सिर्फ एब्जॉर्ब करेगी। एब्जॉर्प्टिव पावर क्या होती थी कि कितनी रेडिएशन आपने एब्जॉर्ब करी डिवाइडेड बाय टोटल रेडिएशन कितनी गिरी। तो भाई साहब हर नॉर्मल बॉडी ये नहीं कर पाती कि भाई जितनी भी रेडिएशन गिरी उसको एब्जॉर्ब कर ले। तो ब्लैक बॉडी के केस में क्या होता है, जितनी रेडिएशन गिरी है उतनी ही एब्जॉर्ब कर लेती है। मतलब एब्जॉर्ब्ड रेडिएशन भी क्यू आई है और इंसिडेंट रेडिएशन भी क्यू आई है। तो ब्लैक बॉडी, बॉडी के लिए एब्जॉर्प्टिव पावर होती है वन। ब्लैक बॉडी के लिए एब्जॉर्प्टिव पावर होती है वन। कितनी होती है? वन। क्योंकि जितनी भी एनर्जी गिरी, एब्जॉर्प्टिव पावर क्या होती है, कितनी एनर्जी एब्जॉर्ब करी डिवाइडेड बाय टोटल एनर्जी कितनी थी। अब हर बॉडी के लिए ऐसा नहीं होगा कि जितनी एनर्जी गिरी उतनी एब्जॉर्ब कर ली उस बॉडी ने, ऐसा नहीं होगा हर बॉडी के लिए। ब्लैक बॉडी क्या करती है, ब्लैक बॉडी जितनी एनर्जी ब्लैक बॉडी ने ली उतनी सारी एनर्जी वो एब्जॉर्ब कर लेती है। अब एब्जॉर्ब करी है तो ब्लैक बॉडी का टेम्परेचर बढ़ना चाहिए, टेम्परेचर बढ़ेगा भी, लेकिन उसकी वजह से वो सारी की सारी एनर्जी जितनी ली है उतनी रेडिएट कर देती है अपने खुद के टेम्परेचर से। तो ब्लैक बॉडी जितनी एनर्जी आती है ना उसके ऊपर, ब्लैक बॉडी के ऊपर सारी एनर्जी वो खा जाती है, खा जाती है मतलब कि सारी की सारी एनर्जी एब्जॉर्ब कर ली। अब एब्जॉर्ब कर ली तो ब्लैक बॉडी के पास क्या आगे बढ़े, टेम्परेचर ज्यादा होना चाहिए ब्लैक बॉडी का। यानी कि अगर ब्लैक बॉडी का टेम्परेचर सेम है तो जितनी एनर्जी आई है उतनी रेडिएट भी करेगी खुद के टेम्परेचर को सेम रखने के लिए। तो जितनी एनर्जी ब्लैक बॉडी पे आती है पहले तो उसे एब्जॉर्ब करती है सबको, फिर उसे वापस बाहर फेंक देती है, मतलब रेडिएट कर देती है। ये होता है ब्लैक बॉडी, ठीक है ना। क्लियर सभी लोगों को? बिल्कुल सिंपल सी बात है। और इमिसिव पावर जो है इसके ऊपर काफी चर्चा हम लोग अभी करेंगे। आई होप आपको ब्लैक बॉडी का थोड़ा सा कॉन्सेप्ट जो है वो समझ में आया है, ठीक है ना। चलो अब थोड़ी सी इमिसिविटी की बात करूंगा मैं आप लोगों से। फेरिस ब्लैक बॉडी करके एक टॉपिक है, उसे बाद में देखूंगा, बट पहले हम लोग एक छोटा सा काम करते हैं, दो बॉडी लेते हैं, ठीक है ना। Let's say this is a normal body, ठीक है, एन बी का मतलब है normal body and this is a black body, ठीक है। और ये सराउंडिंग है, सराउंडिंग का टेम्परेचर टी नॉट है, आपस में ये सब इक्विलिब्रियम में है, ठीक है, आपस में ये सब इक्विलिब्रियम में, फुल एकदम मस्त इक्विलिब्रियम में, सेम डायमेंशन है, सेम साइज है, सेम शेप है, सेम टेम्परेचर पे दोनों बॉडीज, ठीक है। अब सराउंडिंग से मान लो दोनों बॉडीज पे रेडिएशन गिरती है, ठीक है, सेम रेडिएशन गिरेंगे क्योंकि सेम साइज है, सेम शेप है, तो दोनों पे सेम रेडिएशन आ रही है। इस पे भी रेडिएशन क्यू आई आएगी और इस पे भी ब्लैक बॉडी पे भी रेडिएशन क्यू आई आएगी, ठीक है सर। तो energy incident on black body per second, हर एक सेकंड के लिए बात हो रही है, वो है Q I. Energy absorbed by black body, absorb कितनी करेगी भाई, सारी की सारी एब्जॉर्ब कर लेगी ब्लैक बॉडी, तो Q I. Emissive power of black body, emissive power of black body, black body की इमिसिव पावर क्या है, ईबी। ईबी को मैं लिखूंगा, अरे इमिसिव पावर का भी दिखाया था ना इसे, energy incident divided by area into time, ठीक है भाई। माना दोनों का एरिया जो है, इसका भी एरिया जो है ए है, इसका भी एरिया ए है, दोनों सरफेस का एरिया, दोनों ही बॉडीज का जो एरिया है वो एक्सपोज्ड एरिया सराउंडिंग के लिए ए है। तो एनर्जी आ रही है ब्लैक बॉडी पे क्यू आई, सॉरी एनर्जी रेडिएट जो करती है बॉडी, एनर्जी जितना रेडिएट करती है divided by per unit area per unit time जो होता है उसे कहते हैं हम इमिसिव पावर, कि कितनी एनर्जी रेडिएट करी। अब <coughs> एनर्जी आई क्यू आई, भाई क्यू आई एनर्जी में से मैंने एब्जॉर्ब करी, कितनी एनर्जी एब्जॉर्ब करी क्यू आई। अब अगर मेरे को टेम्परेचर कांस्टेंट रखना है तो जितनी मैंने खाई है उतनी मेरे को फेंकनी पड़ेगी बाहर। अगर मेरे को टेम्परेचर को कांस्टेंट रखना है तो जितनी खाई उतनी फेंकनी पड़ेगी। तो रेडिएट कितनी करी मैंने, क्यू आई कर दी रेडिएटेड, ठीक है भाई। एरिया है इसका ए, तो ए से डिवाइड कर दिया, और ये सारी की सारी बातें पर यूनिट टाइम हो रही हैं, तो ये क्यू आई जो है ये energy incident in one second है, तो ये होता है ना Q I upon A into T, तो टी की वैल्यू यहाँ पे वन है क्योंकि ऑलरेडी सारी की सारी एनर्जी मैंने वन सेकंड में ली है। इसकी बात करते हैं, energy incident on normal body, Q I आ रही है, absorbed by normal body one second में, इन वन सेकंड हो रहा है सारा काम, ये भी ये भी वन सेकंड में, ठीक है। ये आएगी ए क्यू आई, क्योंकि नॉर्मल बॉडी के लिए देखो, नॉर्मल बॉडी के लिए एब्जॉर्प्टिव पावर जो होती है वो होती है energy absorbed divided by total energy incident. तो एनर्जी एब्जॉर्ब निकाल रहा हूं तो ए इंटू क्यू आई करूंगा। ए क्या एब्जॉर्प्टिव पावर इस नॉर्मल बॉडी की, इसके लिए तो वन होती है ना एब्जॉर्प्टिव पावर, अभी अभी तो पढ़ा था, इसके लिए एब्जॉर्प्टिव पावर ए है, एनर्जी जो आ रही है इसको मल्टीप्लाई कर दूंगा तो एब्जॉर्ब्ड एनर्जी आ जाएगी वन सेकंड में, तो ये आ गई ए क्यू आई, ठीक है। Emissive power of normal body, इसको मैं बोल देता हूं ई एन बी, ठीक है। ये आ रहा है अपने पास में, सुनना ध्यान से भाई, मैंने इतनी एनर्जी है जो क्या करी है बेटा, रेडिएट करी है यूनिट सेकंड में, हर एक सेकंड में इतनी एनर्जी रेडिएट करूंगा, ये एब्जॉर्ब करी मैंने। अब अगर मेरे को अपना टेम्परेचर क्या करना है, कांस्टेंट रखना है, टेम्परेचर चेंज नहीं हो रहा इनका, अगर मेरे को अपना टेम्परेचर, इस नॉर्मल बॉडी को अपना टेम्परेचर क्या करना है, कांस्टेंट रखना है, तो भाई साहब ऑब्वियस सी बात है, इस नॉर्मल बॉडी को अपना टेम्परेचर कांस्टेंट रखने के लिए जितनी खाई है उतनी फेंकनी पड़ेगी, तो इतनी खाई है इतनी रेडिएट करनी पड़ेगी, तो कर दी रेडिएट इसने ए क्यू आई।
divided by area जो है इसका वो तो ब्लैक बॉडी के बराबर है। अब मैं इन दोनों का रेशियो निकाल रहा हूं, emissive power of normal body divided by emissive power of black body, ठीक है ना। A Q I upon A divided by Q I upon A, ये कैंसिल आउट हो गया, ये बराबर आ गया ए के। किसके बराबर आ गया? ए के। ए क्या है बेटा? इस नॉर्मल बॉडी का क्या है? एब्सॉर्प्टिव पावर। अच्छा, यानी कि अगर मैं उस ए को इधर ले आऊं और इस ब्लैक बॉडी की एमिसिव पावर को उधर ले जाऊं, मतलब ई नॉर्मल बॉडी अपॉन उसी बॉडी की एब्जॉर्प्टिव पावर बराबर होगी ब्लैक बॉडी की इमिसिव पावर के, और ये हमेशा कांस्टेंट होगी। सुन लो ध्यान से, ये क्या है? Emissive power of a normal body. ये क्या है? Emissive power of normal body. ये क्या है? Absorptive power of the same body. इसका जो रेशियो है वो ब्लैक बॉडी के इमिसिव पावर के बराबर आ रहा है। किसके बराबर आ रहा है? ब्लैक बॉडी के इमिसिव पावर के बराबर आ रहा है। ठीक है, क्लियर है? सिंपल एकदम। इसे किरचॉफ लॉ भी कहते हैं, हीट में जो किरचॉफ लॉ यूज होता है वो भी कहते हैं। नाम ये कि किसी भी ब्लैक बॉडी की जो इमिसिव पावर है वो कांस्टेंट होती है, उसे आप बदल नहीं सकते हो, क्योंकि ये कांस्टेंट है बॉडी के लिए, किसी भी नॉर्मल बॉडी के लिए ये भी कांस्टेंट है, तो दोनों का रेशियो भी कांस्टेंट ही आएगा, और वो हमेशा किसी भी ब्लैक बॉडी के क्या आएगा बेटा? एमिसिव पावर के बराबर आएगा। अब एमिसिव पावर से ही एक छोटा सा कॉन्सेप्ट निकल के आता है जिसे हम कहते हैं एमिसिविटी। क्या कहते हैं? एमिसिविटी। एमिसिविटी, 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 इसे ई से दिखाएंगे हम लोग, स्मॉल ई से। ये स्मॉल ई क्या होता है? ये होता है रेशो। किसका रेशो होता है बेटा? ये रेशो होता है दो चीजों का। किन दो चीजों का? ध्यान से सुन लो। Emissive power of normal body divided by emissive power of black body, इन दो चीजों का रेशो है। ये एक अलग टर्म है, एक अलग टर्म है, ठीक है। अब from this relation we can say, अभी अभी हमने पढ़ा है कि emissive power of normal body और emissive power of black body तो भैया absorptive power of same body के बराबर होता है जिस बॉडी के लिए हम इमिसिव पावर लिख रहे हैं, किसी भी नॉर्मल बॉडी के लिए। Emissive power of normal body और emissive power of black body, अभी अभी हमने निकाला कि absorptive power of normal body के बराबर होता है, जिस बॉडी का यहाँ पे इमिसिव पावर लिखा उसी बॉडी के एब्जॉर्प्टिव पावर के बराबर होता है इमिसिव पावर ब्लैक बॉडी और emissive power of normal body का रेशियो। लेकिन सर आप कह रहे हो कि emissive power of normal body और emissive power of black body का रेशियो तो इमिसिविटी के बराबर होता है। बिल्कुल, इमिसिविटी का मतलब होता है कि आपको दो चीज दी गई है, आप उनका रेशियो निकाल रहे हो और उसको आपने एक नाम दे दिया, I am calling it emissivity, ठीक है। लेकिन जो emissive power of normal body और emissive power of black body का रेशियो आया डिराइव करके, जब वो बॉडीज अपना खुद का टेम्परेचर कांस्टेंट रखना चाह रही हैं, तो वो वैल्यू आई थी ए के बराबर। मतलब न्यूमेरिकली, न्यूमेरिकली ए और ई बराबर होंगे लेकिन थ्योरिटिकली बराबर नहीं है। फिजिकल सिग्निफिकेंस अलग है। ए का मतलब होता है कि किसी बॉडी पे जो एनर्जी गिर रही है उसका कितना पार्ट वो बॉडी एब्जॉर्ब कर रही है, ये होता है एब्जॉर्प्टिव पावर का मतलब। इमिसिविटी एक अलग चीज है, लेकिन न्यूमेरिकली फॉर ऑल बॉडीज इनकी जो वैल्यू आएगी वो सेम आएगी। न्यूमेरिकली जो इनकी वैल्यू आएगी वो सेम आएगी, ठीक है ना। क्या आएगी बेटा, न्यूमेरिकली इनकी वैल्यू सेम आएगी, ठीक है। न्यूमेरिकली इनकी वैल्यू क्या आएगी, सेम आएगी। अच्छा ठीक है, ये दो नंबर का रेशो है, इसे इमिसिविटी कहते हैं हम लोग। एक अलग कॉन्सेप्ट है, एब्जॉर्प्टिव पावर अलग है, वो हमने पढ़ा हुआ है कि कितनी बॉडी पे एनर्जी आ रही है उसका कितना पार्ट हम खा रहे हैं, है ना, एब्जॉर्ब कर रहे हैं। अच्छा, फॉर ब्लैक बॉडी जो, अ, ए होता है वो तो वन होता है, और न्यूमेरिकली सर आप कह रहे हो कि ए बराबर ई है, तो मतलब ब्लैक बॉडी के लिए ई बराबर भी वन हो गया। सिंपल सी बात है। इमिसिविटी भी ब्लैक बॉडी के लिए क्या हो गई, वन हो गई। Emissivity for a black body, अरे किसी भी नॉर्मल बॉडी की इमिसिविटी है कि नॉर्मल बॉडी की इमिसिव पावर में ब्लैक बॉडी की इमिसिव पावर का भाग देना है। अब मैं ब्लैक बॉडी की चेक कर रहा हूं तो ब्लैक बॉडी ब्लैक बॉडी की इमिसिव पावर कैंसिल आउट हो जाएगी, की वैल्यू वन आएगी। यार क्या बात कर रहे हो तुम भी। चलो नोट कर लिया, ये एमिसिविटी का फॉर्मूला भी लिखा हुआ है, लिख लो आप। सेम टेम्परेचर पे बात हो रही है, ये बात याद रखना सभी लोग, ये बातें जो भी हो रही हैं बेटा सेम टेम्परेचर पे हो रही हैं, याद रखना सभी लोगों को, ठीक है ना। क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है सभी लोगों को, बढ़िया से समझ में आ रहा है। चलो अब बात कर लेते हैं स्टीफन बोल्ट्जमान भैया की। हाँ, मान लो कोई बॉडी है, टेम्परेचर है इसका टी, सराउंडिंग का टेम्परेचर है टी एस, ठीक है। अब मैं मान रहा हूं कि बॉडी का टेम्परेचर ज्यादा है, सराउंडिंग का टेम्परेचर कम है, ये मैं मान रहा हूं, T is greater than T S, ठीक है ना। ठीक है सर, मान लो, आपकी मर्जी, आप कुछ भी मान लेते हो, है ना। हम्म, जो एनर्जी रेडिएट करेगी, स्टीफन बोल्ट्जमान ने बताया, रेडिएट मतलब अपने टेम्परेचर की वजह से एनर्जी बाहर फेंकेगी, रेडिएट करेगी ये बॉडी पर यूनिट टाइम में, यानी कि पर सेकंड में, उसको हम मान रहे हैं D Q R by D T, energy radiated per unit time. वो प्रोपोर्शनल होगी जो एक्सपोज्ड एरिया है बॉडी का सराउंडिंग को, ज्यादा एरिया एक्सपोज होगा ज्यादा हीट रेडिएट होगी, और बॉडी के टेम्परेचर की पावर फोर के, ठीक है, क्लियर है। साथ में एमिसिविटी के भी प्रोपोर्शनल होगी, एमिसिविटी के भी प्रोपोर्शनल होगी, एमिसिविटी के भी प्रोपोर्शनल होगी, ठीक है, ठीक है भाई साहब। अच्छा जी, बहुत बढ़िया। इसको हम हटाते हैं, प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट को, तो हमारे पास आ जाता है सिग्मा ई ए टी की पावर फोर। सिग्मा है बेटा Boltzmann constant, Stefan Boltzmann constant, और इसकी वैल्यू क्या होती है बेटा 5.67 into ten to power minus eight. अच्छा, यूनिट वूनिट लिख सकते हो क्या सिग्मा की? देखो ये होगी जूल पर सेकंड, ठीक है, और ये तीनों नीचे आ जाएंगे। एमिसिविटी की तो कोई यूनिट होती नहीं है, सेम क्वांटिटीज का रेशियो तो दोनों कट जाएगी। एरिया आ जाएगा मीटर स्क्वायर और ये आ जाएगा केल्विन की पावर फोर। तो आप लिख सकते हो यहाँ पे joule per second metre square और केल्विन की पावर फोर, ठीक है, ठीक है, सिंपल एकदम <coughs> सिंपल एकदम। ये आ गया energy radiated by a body, के बॉडी ने एनर्जी इतनी रेडिएट करी है, ठीक है ना। अच्छा, अब यार क्योंकि बॉडी एनर्जी टेम्परेचर की है बॉडी का कुछ, तो बॉडी रेडिएट कर रही है एनर्जी, बट हर टेम्परेचर में बॉडी रे, रेडिएशन को एक्सेप्ट भी तो करती है, एब्जॉर्ब भी तो करती है। सर बिल्कुल सही कह रहे हो, इसमें तो कोई गलत बात नहीं है। तो मैं कहूंगा रेडिएशन एब्जॉर्ब्ड बाय बॉडी, भाई सराउंडिंग से आएगी रेडिएशन इसके पास, पर सेकेंड, इसको मैं कह देता हूं D Q A by D T. क्या कह देता हूं डी, मतलब रेडिएशन एब्जॉर्ब्ड पर सेकेंड, ठीक है। वो आ जाएंगे बेटा अपने पास में, वो बताया इसने बोल्ट्जमान स्टीफन ने कि प्रोपोर्शनल होते हैं किसके, एब्जॉर्प्टिव पावर के। ऑब्वियसली बात है, एब्जॉर्ब कितना कर रही है बॉडी वो तो एब्जॉर्प्टिव पावर के प्रोपोर्शनल होगा एक एक्सपोज्ड एरिया पे और सराउंडिंग के टेम्परेचर की पावर चार पे। मतलब कि यहां से मैं लिख सकता हूं कि D Q A by D T बराबर आ जाएगा सिग्मा ए, ए की पावर ए टी एस की पावर फोर, ठीक है। ये आ गई हर सेकंड में एनर्जी एब्जॉर्ब्ड। अब क्योंकि मैं ये कह रहा हूं कि टेम्परेचर जो है वो बॉडी का ज्यादा है और अपने सराउंडिंग का कम है, ठीक है, तो बॉडी हीट लॉस करेगी, कुछ ना कुछ करेगी नहीं, नहीं करेगी, करेगी या नहीं करेगी? अरे नेट हीट लॉस होगा ना, होगा या नहीं होगा? भाई दे ज्यादा रहा हूं ले कम रहा हूं तो हीट का तो लॉस होगा ना, सिंपल सी बात है। अच्छा, तो नेट हीट लॉस किसी dt टाइम में वह आ जाएगा D Q R by D T minus d Q A by d T. मतलब मान लो मैं रेडिएट कर रहा हूं 50 और ले रहा हूं 30, दे रहा हूं 50 ले रहा हूं 30, तो भाई 20 का नुकसान ही हो रहा है ना हर एक सेकंड में मेरा। मेरे दे तो रहा हूं 50 ले रहा हूं सिर्फ 30, तो हर एक सेकंड में क्या हो रहा है बेटा, मेरा तो नुकसान हो रहा है। हो रहा है नहीं हो रहा? अरे सोच के बताओ भाई, हो रहा है नहीं हो रहा? मतलब मैं 50 रेडिएट कर रहा हूं और दे रहा हूं सिर्फ बेटा 50 रेडिएट कर रहा हूं, ले रहा हूं सिर्फ 30, तो 20 का नुकसान हो गया ना मेरा। तो बिल्कुल सही बात है सर जी ये तो। तो यहाँ वैल्यू रखो, यहाँ वैल्यू रखो, ठीक है ना। इसको मैं d Q by d T कह देता हूँ। यह आ जाएगा अपने पास में सिग्मा ई ए टी की पावर 4, ठीक है, और यह आ जाएगा sigma A A T S की पावर 4। बात तो सही है सर, कोई गलत बात नहीं कर रहे हो आप, ठीक है भाई साहब। यहां से मैं फिर से चलता हूं, d Q by d T is equal to sigma A, ठीक है, और चलो ठीक है, इसको एज इट इज ही रहने देते हैं, इसको एज इट इज ही रहने देते हैं। अगर मैं किसी ब्लैक बॉडी के लिए बात करूं तो ब्लैक बॉडी के लिए ई और ए दोनों क्या हो जाएंगे, 1 हो जाएंगे। और न्यूमेरिकली मुझे पता है किसी भी बॉडी के लिए न्यूमेरिकली ई बराबर ए होता है, तो मैं ई की जगह ए रख देता हूं, ठीक है। तो बेटा d Q by d T जो है वो बन जाएगा अपने पास में सिग्मा ए ए टी की power 4 minus sigma A A T S की पावर 4, ठीक है सर। ये फॉर्मूला याद रखना है कि कितना हीट लॉस होगा, सिग्मा ए ए टी की पावर 4 माइनस टी एस की पावर 4, इतना हीट लॉस होगा हर एक सेकंड में। यह है heat loss in each and every second, ठीक है। क्लियर है? क्लियर है भाई, ये हीट लॉस है हर एक सेकंड में, ठीक है ना, क्लियर है? कोई दिक्कत तो नहीं है यहाँ तक बात समझ में आ रही है सभी लोगों को? अच्छा आ रही है ना समझ में, कोई दिक्कत नहीं। अच्छा, अब हम कह रहे हैं कि बॉडी जो है उसका टेम्परेचर चेंज हो रहा है, ठीक है, बॉडी जो है उसका टेम्परेचर चेंज हो रहा है। हम ये कह रहे हैं कि बॉडी का टेम्परेचर था मतलब टी किसी टाइम पे, थोड़ी देर बाद हो गया temperature T plus D T, ठीक है, और ये डी टी नेगेटिव है। क्यों नेगेटिव है? क्योंकि टेम्परेचर घट रहा है। आप इसको टी माइनस डी टी भी लिख सकते हो, ऐसी बात नहीं है। डी टी नेगेटिव है, टेम्परेचर घट रहा है बॉडी का, क्योंकि बॉडी रेडिएट ज्यादा कर रही है, एब्जॉर्ब कम करे तो घटेगा। तो टी प्लस डी टी जो है ना, ये ये पूरी की पूरी टर्म है, इसमें डी टी नेगेटिव है, इसमें डी टी नेगेटिव है। डी टी एक ऐसी वैल्यू आएगी जो नेगेटिव होगी। जैसे पहले मान लो टेम्परेचर 50 था, अभी घट के हो गया टेम्परेचर 30, तो टी प्लस डी टी मतलब 50 प्लस माइनस 20 जो है वो अभी का टेम्परेचर है। इसको मैं टी प्लस डी टी बोल रहा हूं, 30 टी प्लस डी टी है। इनिशियल टेम्परेचर था 50, तो डी टी नेगेटिव आएगा, सिंपल सी बात है, नेगेटिव डी टी। अच्छा, टेम्परेचर घट रहा है तो डी टी नेगेटिव है, बट इसको लिखते हैं ऐसे, ठीक है ना। चलो जी, तो यार सर आपने कहा टेम्परेचर घट रहा है ऐसे ऐसे, बॉडी का मास है एम, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी है एस, बॉडी का मास है एम, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी है एस, ठीक है। तो sir D Q by D T जो आपने लिखा है, ठीक है, बुरा ना मानो तो इसको अपन थोड़ा थोड़ा क्या कर लेते हैं, थोड़ा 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 इसको मॉडिफाई कर लेते हैं। मैंने कहा जी कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, मुझे कोई परेशानी नहीं है, ठीक है। आपने कहा कि एनर्जी जो रेडिएट हो रही है, ठीक है, एनर्जी जो बाहर जा रही है, टेम्परेचर dt घट रहा है। अभी अभी पढ़ा है कि अगर टेम्परेचर चेंज होता है dt एम मास की बॉडी का, जिसका स्पेसिफिक हीट हो एस, तो कितनी एनर्जी निकलनी चाहिए बॉडी से, मतलब कितनी एनर्जी, अगर टेम्परेचर घट रहा है तो हम कितनी एनर्जी लेंगे बॉडी से, एम एस डेल्टा टी। अगर हमको टेम्परेचर बढ़ाना है तो एनर्जी देनी पड़ेगी, घटाना है तो लेनी पड़ेगी, कितनी, एम एस डेल्टा टी, क्योंकि इसका टेम्परेचर डेल्टा टी घट रहा है तो मैंने यहाँ लिख दिया minus M S delta T, because this delta T is negative, divided by D T is equals to sigma A A T की power four minus T S की पावर फोर। इसको डी टी रख लेते हैं, डी टी टेम्परेचर होना, डी टी लिख दिया, ठीक है। अच्छा जी, यहां तक की बात तो बढ़िया से हमको सर समझ में आ गई है। इस एम एस को इधर भेज दो, minus D T upon D T, ये आ रहा है sigma A A upon M S into T की power four minus T S की पावर फोर, ठीक है, यही आ रहा है <coughs> यही आ रहा है ना। ए की जगह ई लिख सकते हो, ई की जगह ए लिख सकते हो, न्यूमेरिकली ये बराबर है तो आप ए की जगह ई, ई की जगह ए लिख सकते हो, मुझे उसमें कोई दिक्कत नहीं है। आप चाहो आप यहाँ भी ई लिख सकते हो, मतलब ये मैंने सिर्फ ना रिप्लेस किया, आप चाहो यहाँ पे ए ही रहने दे सकते हो, आप चाहो यहाँ पे ई ही रहने दे सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है मुझे, ठीक है। मैं यहाँ पे दोबारा ए को ई लिख रहा हूँ, ये तो एक एक पार्ट हो गया, ठीक है। इसकी इसी इक्वेशन को मैं दूसरे तरीके से ऐसे लिख सकता हूँ, अगर मुझे ए नहीं पता है बॉडी के लिए ई पता है तो इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, इफ I know ई, क्योंकि न्यूमेरिकली दोनों बराबर है। अगर मुझे ए नहीं पता है बट ई पता है मुझे तो मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, ठीक है ना। दोनों ही फॉर्मूले सही हैं, डिपेंड करता है कि आपको पता क्या है, और फॉर्मूले दोनों याद होने चाहिए, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है, ठीक है। अब सुन लो ध्यान से, ये दोनों चीजें जो हैं वो है minus D T upon D T, यानी कि ये दोनों चीजें जो आपको दिखाई दे रही हैं इनमें मैं टेम्परेचर का फॉल देख रहा हूं टाइम के साथ में। क्या देख रहा हूं? टेम्परेचर का फॉल देख रहा हूं टाइम के साथ कि कितने टाइम में कितना टेम्परेचर गिर जाएगा बॉडी का। जब मुझे ए पता है तो ये वाला फॉर्मूला और ई पता है तो ये वाला फॉर्मूला के अकॉर्डिंग निकालूंगा। इसे हम लोग कहते हैं रेट ऑफ कूलिंग। क्या कहते हैं बेटा? रेट ऑफ कूलिंग, कि कोई बॉडी कितनी तेज या कितनी धीरे ठंडी होगी। किस चीज पर डिपेंड करेगा भाई? ऑब्वियस सी बात है, बॉडी के मास पे डिपेंड करेगा, उसकी स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी पर डिपेंड करेगा, उसका एरिया कितना ज्यादा है इस चीज पर डिपेंड करेगा, और एब्जॉर्प्टिव पावर या इमिसिव पावर कितनी है इस पर डिपेंड करेगा। ठीक है बेटा, क्लियर है? क्लियर है ना? कोई डाउट तो नहीं किसी को?
अब इसी फॉर्मूला को मैं आगे बढ़ाऊंगा न्यूटन्स लॉज ऑफ कूलिंग के नाम पे। किस पे आगे बढ़ाऊंगा? न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग, ठीक है। हेडिंग डालो सभी लोग, Newton's law of cooling, Newton's law of cooling, ठीक है। क्लियर है बेटा? क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है। चलो ध्यान से सुनो भाई, अभी अभी जो फॉर्मूला हमने पढ़ा है जिसको हम लॉ ऑफ कूलिंग कह रहे हैं, वो फॉर्मूला हमें ये बताता है कि टाइम के साथ में ना ऐसे कुछ परिवर्तन होते हैं, ऐसे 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 और ऐसे, ठीक है। न्यूटन ने कहा इसी फॉर्मूला को एक्सटेंड करते हुए कि लेट सराउंडिंग का जो टेम्परेचर है वो टी नॉट है। कितना है जी बेटा? टी नॉट है। बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया। और बॉडी का टेम्परेचर जो है वो टी है, बॉडी का टी है, सराउंडिंग का मैंने टी नॉट मान लिया। अब बॉडी और सराउंडिंग जो है ना उसके टेम्परेचर में बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है। क्या कहा मैंने? बॉडी और सराउंडिंग जो है उसके डिफरेंस में बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं, उसके टेम्परेचर में बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है। तो टी को मैं T naught plus delta T मान सकता हूं, ठीक है। मतलब टेम्परेचर ऑफ बॉडी जो है वो टी है, और मैं कह रहा हूं सराउंडिंग के पास ही है वो टेम्परेचर, बहुत मतलब सराउंडिंग और बॉडी जो है उनका टेम्परेचर में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। जैसे हमारी बॉडी में और सराउंडिंग के टेम्परेचर में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता, ऐसी तरह की बात है कि सर मान लो यार, आप मान लेते हो, अब कोई दिक्कत नहीं है, रख दो यहाँ पे minus D T upon D T, ठीक है। क्लियर है यहाँ तक की बात सभी लोगों को? Will be equals to sigma E A upon M S, T की पावर फोर मतलब T naught plus delta T की पावर फोर माइनस टी नॉट की पावर फोर, ठीक है, ये आ गया। अब मैं कहता हूं आपसे कि इसमें से टी नॉट कॉमन ले लो, तो मैंने लिखा minus D T upon D T, ठीक है, is equals to sigma E A upon M S. आप क्या कर लो बेटा, यहां से यहां से ना आप टी नॉट की पावर टी नॉट कॉमन ले लो, यहां से टी नॉट कॉमन लोगे तो टी नॉट की पावर चार कॉमन आएगी, तो आपने टी नॉट की पावर चार बाहर निकाल ली, अंदर बचेगा one plus delta T upon T naught की पावर फोर और माइनस वन, क्योंकि टी नॉट की पावर फोर निकालोगे, यहां से टी नॉट निकालोगे टी नॉट की पावर फोर आएगा बाहर, और यहां से टी नॉट की पावर फोर बाहर निकालोगे तो पूरे में से टी नॉट की पावर फोर बाहर निकाल लिया मैंने, ठीक है ना। या ऐसा मान लो कि पूरे में मतलब पूरे को टी नॉट की पावर फोर से मल्टीप्लाई फोर से डिवाइड कर दिया, इधर डिवाइड करूंगा फोर से तो four power four power one हो जाएगी, ये T naught by T naught की पावर फोर बच जाएगा और माइनस में वन आ जाएगा, ठीक है, यही होगा बेटा। अच्छा, अब क्योंकि मैं ये कह रहा हूं टेम्पर ये डेल्टा टी बहुत छोटा है, temperature of body and surrounding are same, तभी तो इसको बॉडी सराउंडिंग के टेम्परेचर में डेल्टा टी ऐड करके बता दिया मैंने बॉडी का टेम्परेचर। हाँ बात तो सही कह रहे हो सर। तो मैंने लिखा भाई minus D T upon D T is equals to sigma E A T naught की पावर फोर अपॉन एम एस। और क्योंकि ये टेम्परेचर बहुत छोटा है तो delta T upon T naught बहुत छोटा होगा। वन प्लस एक्स की पावर एन, जिसमें एक्स वन से बहुत छोटा हो तो वन प्लस एन एक्स लिख सकते हैं उसे, सिंपल सी बात है, बाइनोमियल एक्सपेंशन पढ़ा है सभी ने, तो मैं इसको लिख दूंगा one plus four times delta T upon T naught minus one. ये कैंसिल आउट हो गया, ये टी नॉट से एक टी नॉट कैंसिल आउट हो गया, तो minus D T upon D T जो है वो अपने पास में आ गया sigma E A T naught की पावर थ्री, क्योंकि एक पावर कैंसिल आउट हो गई, डिवाइडेड बाय एम एस, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाय फोर भी है और साथ में है डेल्टा टी। ये आ गया भाई साहब, समझ रहे हो क्या आया है यहाँ पे, क्या आया है? डेल्टा टी क्या है? अरे डेल्टा टी क्या है? डेल्टा टी हमारी सराउंडिंग और बॉडी के टेम्परेचर का डिफरेंस है, यही है ना, और तो कुछ नहीं। अरे भाई यहां तक, यहां तक समझ में आ गया ना सभी लोग, किसी को डाउट तो नहीं है ना, कोई समस्या तो नहीं है इस पूरे फॉर्मूला में? अच्छा, सराउंडिंग और बॉडी के टेम्परेचर का जो डिफरेंस है वो है ये, ठीक है। ये सारा का मा, सारा मामला जो भी लिखा हुआ है, सराउंडिंग का टेम्परेचर, बॉडी का area, emissive emissivity, sigma, Boltzmann constant, mass, specific heat और फोर कांस्टेंट है, ये सब कांस्टेंट है, इसको मैं के लिख रहा हूं। तो dt upon D T is equals to K delta T. अब ध्यान से देखो, डेल्टा टी को मैं रिप्लेस करूंगा, डेल्टा टी को क्या लिख सकता हूं मैं, टी माइनस टी नॉट, अरे टी नॉट को इधर भेज दो तो डेल्टा टी को क्या लिख सकता हूं, टी माइनस टी नॉट लिख दो यहाँ पे, minus D T upon D T is equals to K T minus T naught. मतलब कि टेम्परेचर के जो फॉल होने की रेट है कि कितने टाइम में कितना टेम्परेचर फॉल हो रहा है, वो temperature of body and temperature of surrounding के डिफरेंस के प्रोपोर्शनल है। This is proportional to temperature of body minus temperature of surrounding. खत्म। ठीक है, ठीक है, क्लियर है। अब इससे इक्वेशन निकाल सकते हो आप, इसी इक्वेशन को आप लॉग की फॉर्म में ले जाके इक्वेशन निकाल सकते हो। I am not sure if that is in our syllabus और नॉट, है ना, यहां से इक्वेशन तो निकल जाएगी। बट इफ, इफ बॉडी का जो टेम्परेचर है वो बहुत ज्यादा चेंज नहीं हो रहा है, मतलब मान लो कि यार बॉडी का जो टेम्परेचर है यहाँ चेंज होगा, ये क्या लिखा है, बॉडी के टेम्परेचर के फॉल करने की रेट ही तो लिखिए, this is rate of change of temperature of the body, D T by D T क्या है, बॉडी के टेम्परेचर के चेंज होने की रेट है, ठीक है। तो मान लेते हैं हम कि dt बाय dt जो है वो बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है, मतलब जो टेम्परेचर चेंज हो रहा है, लेट इनिशियल टेम्परेचर मान लेते हैं हम बॉडी का टी आई है, इनिशियल टेम्परेचर जो है मान लेते हैं हम लोग बॉडी का वो टी आई है और फाइनल टेम्परेचर मान लेते हैं बॉडी का वो टी एफ है, और ये एक दूसरे के बहुत पास है, बहुत ज्यादा नहीं है, पांच दस बीस डिग्री का अंतर है बस, ठीक है। तो इस फॉर्मूला को मैं लिख सकता हूं minus T final minus T initial upon delta T, जितने टाइम में ये क्या हुआ है बेटा, टेम्परेचर चेंज हुआ है, is equals to K T I by T F by two minus T naught, T initial minus T final, minus को मल्टीप्लाई कर दिया, डिवाइडेड बाय डेल्टा टी बराबर के। अब ऐसे बहुत सारे सवाल है आपकी किताब में, मेरे को ये पता है, T F by two minus T naught, ठीक है। सुन लो ध्यान से, सुन लो सुन लो सुन लो। अगर बहुत ज़्यादा चेंज नहीं हो रहा है टेम्परेचर बॉडी का तो आप यहाँ इस टी की जगह पे एवरेज टेम्परेचर लिख सकते हो। क्या लिख सकते हो? एवरेज टेम्परेचर लिख सकते हो। ये न्यूटन का कूलिंग का लॉ है ये। ये अगर टी आई और टी एफ बहुत ज़्यादा, मतलब इनिशियल और फाइनल टेम्परेचर में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, तो आप क्या कर सकते हो बेटा, तो उस केस में आप लोग यहाँ पे लिखोगे फाइनल माइनस इनिशियल, कितने टाइम में चेंज हो रहा है, और यहाँ लिख सकते हो एवरेज, जो इनिशियल और फाइनल का एवरेज है। मतलब मान लो पहले तीस था बाद में चालीस हो गया, तो तीस प्लस चालीस बाई टू, या पहले चालीस था बाद में तीस हो गया टेम्परेचर, तो चालीस प्लस तीस बाई टू लिख सकते हो एवरेज, ठीक है, क्लियर है। बाकी अगर मैं इसी इक्वेशन को आगे कंटिन्यू करूं, किस इक्वेशन को, ठीक है ना, सुन लो ध्यान से, अब टेम्परेचर निकालने का एग्जैक्ट जो है मेथड वो बता रहा हूं। डी टी, इसको टी माइनस टी नॉट को नीचे ले आओ, माइनस को इधर भेज दो और डी टी को इधर ले जाओ, ठीक है, क्लियर है भाई साहब। मान लो टी बराबर जीरो पे टेम्परेचर था बॉडी का टी आई, और किसी टाइम टी पे टेम्परेचर हो गया टी एफ, तो भाई साहब इंटीग्रेशन करके निकालूंगा, इंटीग्रेशन करके निकालूंगा, यहां इंटीग्रेशन आ जाएगा L N T minus T naught, ठीक है, लिमिट आ जाएगी टी आई से टी एफ और बराबर में आ जाएगा माइनस के टी, लिमिट आ जाएगा जीरो से टी, ठीक है। तो ये बन जाएगा अपने पास में एल एन, ठीक है, पहले अपर लिमिट रखेंगे तो अपर लिमिट रखेंगे तो बनेगा T F minus T naught, minus लगाएंगे, लोअर लिमिट रखेंगे, बराबर आ जाएगा माइनस के टी। अच्छा, log m minus log n होता है लॉग एम बाई एन, ठीक है ना, माइनस के टी। लॉग हटाएंगे, इधर ई की पावर आ जाएगी, T F minus T naught upon T I minus T naught will be equals to E की पावर माइनस के टी। इस रिलेशन से आपको अगर इनिशियल टेम्परेचर पता है बॉडी का, टाइम पता है, के की वैल्यू वही है 4 sigma E A upon M S, और सराउंडिंग का टेम्परेचर पता है, तो आप फाइनल टेम्परेचर निकाल सकते हो। हालांकि इस सब की जरूरत आपको नहीं पड़ेगी, आपका काम सिर्फ और सिर्फ इसी फॉर्मूला से हो जाएगा। कहां गया? इसी फॉर्मूला से। <coughs> ये फॉर्मूला याद रख लेना, minus D T upon D T equals to K T minus T naught. T क्या है? एवरेज टेम्परेचर, बॉडी का जो चेंज हो रहा है। टी नॉट क्या है? सराउंडिंग का टेम्परेचर, ये बॉडी का टेम्परेचर का डिफरेंस है। और डी टी क्या है? जितने टाइम में चेंज हो रहा है। जैसे कि कई बार आपसे सवाल पूछे जाएंगे, बेटा ध्यान से सुन लेना इस बात को, ऐसे क्वेश्चन आप लोगों से पूछे जाएंगे, आप किताब में भी होंगे और बहुत सारे क्वेश्चन आपने प्रैक्टिस भी किए होंगे कि बॉडी का टेम्परेचर है 30 डिग्री, सुन लो ध्यान से, और 20 डिग्री हो जा रहा है 5 सेकंड में। सुन लो भाई सुन लो, 30 डिग्री सेंटीग्रेड से 20 डिग्री सेंटीग्रेड हो रहा है 5 सेकंड में, मान लेते हैं, तो 20 से 10 कितनी देर में होगा, कितनी देर में होगा? ठीक है, बॉडी है, सराउंडिंग का टेम्परेचर दे रखा है आपको, मान लो टी नॉट ही दे रखा है, कुछ भी मान लो यार, सराउंडिंग का टेम्परेचर कुछ भी मान लो। आपको बोला गया है कि बॉडी है उसका टेम्परेचर बीस, 30 डिग्री से 20 डिग्री हो रहा है और 5 सेकंड में, तो 20 से 10 कितनी देर में होगा? सराउंडिंग का टेम्परेचर आपको गिवन होगा, जो भी होगा 25, 26, 27 जो भी होगा। तो आप क्या करोगे भाई, पहले माइनस साइन लगाया आपने, इनिशियल टेम्परेचर कितना है 30 माइनस फाइनल, अच्छा माइनस नहीं, माइनस लगाएंगे तो फाइनल माइनस इनिशियल करना है, माइनस साइन अंदर आ जाता, तो ये वाला फॉर्मूला था ना, T initial minus T final upon delta T is equals to minus, sorry is equals to K, is equals to K T average minus T naught, यही था ना। देखो कितना टेम्परेचर चेंज हो रहा है, इनिशियल 30 है, फाइनल 20 है, तो 10 डिग्री चेंज हो रहा है 5 सेकंड में, तो ये वैल्यू आ गई के, और 30 और 20 का एवरेज कितना आ जाएगा 25 माइनस टी नॉट। ठीक है, एक इक्वेशन आ गई, ये वैल्यू 2 के बराबर आ जाएगी। ठीक है, दूसरी इक्वेशन आएगी हमारे पास में, क्या आएगी दूसरी इक्वेशन? दूसरी इक्वेशन आएगी हमारे पास में, कितना टेम्परेचर चेंज हो रहा है, 20 से 10 हो रहा है तो 10 चेंज हो रहा है, divided by delta T, time पूछा हुआ है, is equals to के, और ये आ जाएगा दस, 20 और 10 का ये आ जाएगा 15 माइनस टी नॉट। मान लो आपको सराउंडिंग का टेम्परेचर दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है बेटा सराउंडिंग का टेम्परेचर? मान लो सराउंडिंग का टेम्परेचर दिया हुआ है आप लोगों को, लेट्स अज्यूम कि सराउंडिंग का भी टेम्परेचर हम लोगों को पता है, सराउंडिंग का टेम्परेचर दिया हुआ है हमको 15 डिग्री, ऐसा मान लेते हैं, ऐसा मान लेते हैं, ठीक है, या 5 डिग्री मान लेते हैं, चलो आप भी क्या याद रखोगे, सराउंडिंग का टेम्परेचर दिया हुआ है हमको 5 डिग्री, ठीक है, तो मैं यहाँ पे 5 लिख दूंगा, यहाँ पे भी 5 लिख दूंगा, ठीक है। ऐसे सवाल बहुत सारे मिलेंगे आप लोगों को बेटा, ट्राई करना, ठीक है। तो यहाँ से मेरे पास वैल्यू आ रही है बेटा two is equals to K into twenty, तो के की वैल्यू आ गई मेरे पास वन अपॉन ट्वेंटी, ठीक है। इसमें पुट कर दो ten upon delta T is equals to one upon twenty into ten, ठीक है, क्लियर है। दस से दस कैंसिल आउट हो गया, टी की वैल्यू आ रही है बीस सेकंड। देखो पहले पांच सेकंड में बॉडी ठंडी हो रही थी दस डिग्री टेम्परेचर, अब बीस सेकंड लग रहा है। देखो तो वही है बेटा, <coughs> बॉडी की इनिशियल रेट जो है वो ज़्यादा होती है टेम्परेचर घटने की, उसके बाद बॉडी की जो टेम्परेचर घटने की रेट है वो एक्सपोनेंशियली घटती चली जाती है, D T by D T exponentially घटते चला जाता है, ठीक है। समझ में आ गई यहाँ तक की बात। तो ऐसा नहीं है कि तीस से बीस पाँच में हो रहा तो बीस से दस भी पाँच में होगा, देख लो भाई बीस सेकंड में हुआ है। तो ये फॉर्मूला काम करेगा, अप्रोक्सीमेटली एक्यूरेट वैल्यू भी देगा आपको। कोई भी सवाल इस चैप्टर में अटकता है आप कमेंट करके बताइए, हम एक अलग से आप लोगों के लिए न्यूमेरिकल सेशन ले लेंगे। और क्लास अच्छी लगी है एक ही वीडियो में, क्योंकि हमने पूरा चैप्टर क्विकली पढ़ लिया है, तो आप इसे बाकी लोगों के साथ भी शेयर करें। Thank you so much.